हेलो इंजीनियर्स, आज के इस सेशन में हम लोग NX-CAD में ड्राफ्टिंग करने वाले हैं। आप देख सकते हो यहाँ से हम लोग शुरुआत करेंगे। पहले हम शीट नंबर वन को बनाएंगे। थोड़ा मैं फुल स्क्रीन कर देता हूँ। ये देख लीजिए, ये हम front view, top view, side view यानी प्रोजेक्शन देखेंगे और इसमें प्रॉपर डायमेंशंस कैसे होते हैं ये सब करेंगे। फिर ये आप देख सकते हो बलूनिंग्स वगैरह कैसे डालेंगे। फिर शीट नंबर टू में हम जाएंगे। ये देख लीजिए, यहाँ पर भी मैंने पूरे डिटेल्स में सब कुछ बताया हुआ है, कैसे ब्रोकन आउट, ब्रेकआउट, डायमेंशंस वगैरह प्रॉपरली आप कैसे लेते हो, आइसोमेट्रिक व्यू वगैरह कैसे आप लेते हो, यहाँ पर लीडर वगैरह कैसे करते हैं, ये सब कुछ आपको इस सेशन में देखने को मिल जाएगा। अगर आप NX-CAD में ड्राफ्टिंग करना चाहते हो तो ये वीडियो काफ़ी है आपके लिए, ठीक है। एक्सप्लोडेड व्यू हमने जनरेट किया हुआ है और ये मेरा पार्ट लिस्ट है। पार्ट लिस्ट में आप देख सकते हो सारे पार्ट्स के नाम, सीरियल नंबर, क्वांटिटी, कौन-कौन से मटेरियल्स हमने अप्लाई किए हैं, ये रेडीमेड मटेरियल है, ये कस्टम मटेरियल है, ये सारे के सारे चीज़ें हम लोग देख सकते हैं। और फिर बाद में हम लोग पीडीएफ में कन्वर्ट करेंगे ये सारे ड्राइंग को, शीट नंबर वन को, शीट नंबर टू को और इसको भी, है ना, सबको हम पीडीएफ में कन्वर्ट करेंगे। कन्वर्ट करने के बाद ये मेरा ड्राइंग कुछ ऐसा दिखने वाला है। देख सकते हो कितना नीट एंड क्लीन आया हुआ है। और उसके बाद बस हम लोगों को प्रिंट आउट करनी होती है। ये देख सकते हो शीट नंबर वन, शीट नंबर टू और ये मेरा पार्ट लिस्ट और एक्सप्लोडेड व्यू दिया हुआ है, ठीक है। तो अगर आपने इस सेशन को पूरा देखा तो मेरा ये गारंटी है कि बाबा आपको ड्राफ्टिंग में किसी भी तरह से कोई परेशानी नहीं आने वाली है। और ये प्रीमियम कोर्स का एक हिस्सा है। अगर आपको पूरी तरह से मास्टर बनना है तो आपको प्रीमियम कोर्स करना चाहिए और उसके लिए DigitalCADD App को इंस्टॉल कीजिए। वहां पर प्रीमियम कोर्स दिया गया है जिसमें मैंने एक एक टूल्स को बड़े ही डिटेल्स में एक्सप्लेन किया है। सिर्फ ड्राफ्टिंग का ही नहीं, हर एक चीज का मैंने डिटेल्स में एक्सप्लेन किया है। तो अगर आपको डिजाइन इंजीनियर बनना है और आप एनएक्स में काम करना चाहते हो तो प्रीमियम कोर्स आपके लिए सुपर्ब चॉइस होगा, ठीक है। तो DigitalCAD App का लिंक जो है मैंने दे दिया है नीचे, आप वहां से इंस्टॉल कीजिए, कोर्स परचेज कीजिए और पूरा जीरो से सीखना स्टार्ट कीजिए। तो चलिए फिर एनएक्स में स्टार्ट कर लेते हैं। हम लोग एक नया फाइल ले लूंगा, यहाँ से ड्राइंग में चले जाइए, ए थ्री साइज ले लीजिए जो कि मैं हमेशा प्रीफर करता हूँ। जो भी आपको लोकेशन रखना है आप रख सकते हो जहां पर आप उस ड्राइंग फाइल को सेव करने वाले हो। यहाँ पर हमने मिलीमीटर ले लिया क्योंकि जो हमारा ड्राइंग है टोटल, ये आप देख सकते हो all dimensions are in mm, तो हम लोगों को एमएम ही लेना है, ठीक है।
यहाँ से आपको कंफर्म कर लेना है एम mm। और यहाँ ड्राइंग वन टू थ्री जो भी चाहिए आप यहाँ पे बेंच वाइज कर देता हूँ हम लोग, है ना, बेंच वाइज, ठीक है, वन कर देता हूँ एंड then आप ओके कर दीजिए। अब यहाँ पर हम पूरा डिटेल्स डाल देंगे, देख सकते हो इशूड आज की डेट में डाल देता हूँ। आज की डेट जो भी है आप पंद्रह पाँच, सॉरी यहाँ पर डालिए पंद्रह पाँच दो हज़ार बाईस, enter drawn by Akash, Akash Mali, okay, enter checked by Rahul, Rahul Soni, okay, enter approved by DigitalCADD, ठीक है, एंटर कर दीजिए एंड then यहाँ आपको क्लोज कर देना है। अभी आप देख पा रहे होंगे कि बाय डिफॉल्ट सीमेंस का लोगो वगैरह आ रहा है, ठीक है, तो don't worry, हम अभी रेडीमेड टेम्पलेट ले रहे हैं। मैं जब आपको बता दूंगा कि बाबा खुद का टेम्पलेट आप कैसे डिजाइन कर सकते हो, उसके बाद हम अपना खुद का यूज करेंगे। और यहाँ पर आप प्रोजेक्शन मेथड देख सकते हो, ये हमारा बाय डिफॉल्ट थर्ड एंगल दिख रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिएगा तो आपको फर्स्ट एंगल दिखाई देगा, सी, तो हम लोगों को फर्स्ट एंगल में ही काम करना है इस assembly के लिए। तो आपको यहाँ पे, यहाँ पे डबल क्लिक कर देना है और डबल क्लिक करने के बाद ये देखिए स्टैंडर्ड साइज और यहाँ से प्रोजेक्शन मेथड फर्स्ट एंगल ले लेना है एंड then आपको ओके कर देना है। तो ये हमारा चेंज हो चुका है। अभी देखिए यहाँ पर पहले इस तरह से था, हमारा भी ऐसा ही आ गया। सो ध्यान रखिएगा ये सारी चीज़ें बड़ी ही इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। और अपना खुद का लोगो कैसे डालना है ये भी आपको बताऊंगा जब हम शीट डिज़ाइन करना सीखेंगे, यानी कस्टम शीट्स, टाइटल ब्लॉक्स वगैरह कैसे हम डिज़ाइन करते हैं, ये सब मैं आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। अब बारी आ गई, इसको मैं ज़रा सा कोलैप्स कर, अब बारी आ गई कि पार्ट्स को यहाँ पर लेना है। जैसे यहाँ पर आप देख रहे हो, ठीक है, यहीं से हम शुरुआत करेंगे और लास्ट में मैं इसमें आऊँगा धीरे धीरे, ठीक है। तो चलिए इसमें जितने पार्ट्स बैठते हैं एक शीट में हम ले लेते हैं। तो सबसे पहले आप यहाँ बेस व्यू में चले जाइए, जहां पर भी आपने assembly सेव करके रखा हुआ है आप वहां पे चले जाइए। ये रहा हमारा बेंच वाइज assembly, इसको खोलिए और यहाँ से आप क्या कर लो, लार्ज आइकन कर लो, जितना बड़ा हो सकता है कीजिए, कंट्रोल दबा के स्क्रॉल आगे कीजिए और बड़ा हो जाएगा, ताकि आप सारे पार्ट को आराम से देख पाओ। तो सबसे पहले तो हमारा ये वाइस बॉडी है, मैं इसको लेता हूँ और ओके करता हूँ। जैसा कि आप देख पा रहे हो ये हमारा टॉप से आ रहा है, जबकि हमें चाहिए कुछ ऐसा, ठीक है। तो हम लोगों को यहाँ पे जाना होगा और फ्रंट लेना होगा। आप देख सकते हैं ये हमारा फ्रंट भी आ चुका है। तो मैं इसको यहाँ पे प्लेस कर देता हूँ।
और उसके बाद नीचे आ जाता हूँ, ये देखिए प्रॉपर आ रहा है, ये हो गया। और उसके बाद ऐसे चला गया साइड व्यू, एंड then आप इसको क्लोज कर दीजिए। सी ये हमारा आ चुका है। एक और चीज़ आप ज़रा गौर कीजिएगा, यहाँ पर हिडन वगैरह सब कुछ दिख रहा है, हिडन लाइंस वगैरह सब कुछ दिख रहे थे, हम लोगों को भी दिखाना होगा। तो आपको इस पर डबल क्लिक करना होगा, यहाँ से हिडन लाइंस में चले जाइए। ये देखिए हमारा इनविजिबल है, तो यहाँ आपको विजिबल करना है और ओके करना है। सी ये इस तरह से आ गया, आपको यहाँ पर भी डबल क्लिक कर देना है। फिर से हम हिडन में चले जाएंगे, ये लिया और ओके कर दिया। अगेन हम इसमें चले जाते हैं, यहाँ विजिबल कर देते हैं, ओके कर देते हैं। सी ये कितना कमाल का हो गया है, एकदम नीट एंड क्लीन आ गया है। अच्छा, एक और चीज़ हमें देखना है बाबा, ये सेंटर लाइन है, ये सेंटर लाइन है, ये सेंटर मार्क है, तो ये सब भी प्रॉपरली हमें दिखाना होगा। समझ में आई बात? तो चलिए हम एक एक करके दिखा देते हैं। अगर आप बात करें तो ऑटोमेटिकली आप कर सकते हो, जैसे कि खैर मैं वो बताऊंगा बाद में, लेकिन फिलहाल यहाँ पर आप देख सकते हो ये रहा सेंटर मार्क। सेंटर मार्क करेंगे तो यहाँ पर तो है पहले से ही, अभी हम यहाँ सेंटर लाइन के बारे में सोच सकते हैं। तो ये हमारा टू डी सेंटर लाइन है, आप ले सकते हो आराम से। ये देखिए पहला लेता हूँ फ्रॉम कर्व्स, जैसा कि मैं बात करूँ इसको और इसको पकड़ लिया तो दोनों के बीच में एक सेंटर लाइन आ जाएगा, अप्लाई कर दीजिए। अगेन हम यहाँ पर जाते हैं, इसको भी अप्लाई कर देते हैं। अगेन हम यहाँ पर जाएंगे, दोनों लाइंस को बस सेलेक्ट कर लेना है, आपका काम हो जाएगा। यहाँ पर भी ले लेते हैं हम लोग, अप्लाई, यहाँ लिया, अप्लाई। अब देखिए यहाँ पर हम लोगों को इन दोनों को सेलेक्ट कर लेना है इस तरह से कुछ, ये भी हो गया अप्लाई, और बाकी यहाँ सेंटर मार्क आएगा। तो आपको क्या करना है, अब यहाँ पर जाइए, ये रहेगा सेंटर मार्क, तो आप इसको सेलेक्ट कीजिए, फिर इसको सेलेक्ट कीजिए, फिर इसको सेलेक्ट कीजिए, फिर इसको सेलेक्ट कीजिए। एंड then अगर आप चाहो सेटिंग में जाके तो एक्सटेंशन इंडिविजुअली कर सकते हो। यहाँ से आप क्या कर सकते हैं, चारों साइड बड़ा छोटा कर सकते हो। अगर मैं इसको ऑफ कर दूं, एक को बढ़ाऊंगा तो चारों साइड बढ़ेगा, you can see here, और चारों, अ, होल्स में बढ़ने वाला है, दिख रहा है ना। तो आपकी मर्जी है, आप जैसा चाहे वैसा कर सकते हैं। अगर आपको एंगल में चाहिए तो यहाँ से आप ले सकते हो एंगल वगैरह, बट मैं यहाँ पर अभी कुछ करना नहीं चाहता, एज it is रहने देता हूँ, बाद में बताता हूँ, जब ज़रूरत पड़ेगी तो मैं सब कुछ क्लियर करूँगा। ये देखिए मेरा ये पार्ट तो पूरी तरह से परफेक्टली आ चुका है, ठीक है। अब मैं दूसरे पार्ट को देखता हूँ। ये हमारा पार्ट है, पार्ट नंबर टू, इसको भी हम ले ही लेते हैं यहाँ पे। फिर से हम जाते हैं बेस व्यू में, उसके बाद मैं ओपन में जाऊंगा और दिस इज द पार्ट, आप ले लीजिए इसको। अगर ये थोड़ा छोटा हो रहा है तो हम इसको बड़ा करेंगे, टू इज टू वन कर देते हैं। जैसा कि आप देख पा रहे हो, मैं यहाँ से फ्रंट ले लेता हूँ पहले और इसको मैं नीचे की तरफ ले लूँगा कुछ इस तरह से।
And that's all about it. ठीक है, चलिए ये काफ़ी अच्छा हो गया है, ठीक ठाक लग रहा है। अच्छा, मैं चाहूँ तो इसको ऊपर भी रख सकता हूँ। सी जगह का सही यूटिलाइज करना हम लोगों को, फालतू में स्पेस वेस्ट नहीं करना है। एक और चीज़ हमें ध्यान में रखना था, जब प्रोजेक्शन लेते थे तो यहाँ पर जो है ना हम लोगों का ये क्या बोलते हैं एसोसिएटिव अलाइनमेंट, उसको ऑन रखना है। ठीक है, तो यहाँ पर बाय डिफ़ॉल्ट ऑफ था, तो इस बात को हमें पूरा ध्यान रखना है। नथिंग टू वरी, हम इसको बाद में भी अलाइन कर सकते हैं। ये दो पार्ट का तो हो गया, अगर जगह कम पड़ी तो हम डायमेंशन डालने के बाद डेफिनेटली जगह हमारा कम पड़ने वाली है, तो हम उसके हिसाब से भी एडजस्ट कर सकते हैं। अभी मैं तीसरा पार्ट भी ले लेता हूँ। जैसा कि यहाँ पर दिया गया है ये स्क्रूज है, तो हम स्क्रूज ले लेते हैं। See set screw one, double click, मैं ज़रा टू इज टू वन कर देता हूँ और यहाँ से फ्रंट ले लेता हूँ। So you can see this is looking very nice. Okay, अभी इसका साइड व्यू की हमें कोई ज़रूरत नहीं है, या फिर टॉप व्यू की भी कोई हमें ज़रूरत नहीं है, लेकिन फिर भी दिखाना चाहो तो आप दिखा सकते हो, नो प्रॉब्लम। हालांकि इसकी ज़रूरत नहीं है, आप डिलीट ही कर दीजिए क्योंकि एक ही व्यू इसके लिए काफ़ी है। और सेट स्क्रू टू ले लेता हूँ मैं, ओपन, ये रहेगा सेट स्क्रू टू। यहाँ से मैंने फ्रंट लिया और ये लेता हूँ टू इज टू वन। तो आप देख सकते हो काफ़ी अच्छा दिख रहा है। आराम से हम इसको यहीं पे प्लेस कर देते हैं, देन क्लोज इट. अच्छा, इसमें एक दो तीन पार्ट तो हो चुका है, देखते हैं और कितने पार्ट्स बैठ सकते हैं। सो उसके बाद हम डायमेंशनिंग डालेंगे। ठीक है, तो यहाँ से मैं एक और छोटा पार्ट ले लेता हूँ जो कि आ, ये हो सकता है हमारा। ठीक है, बहुत छोटा है, मैं यहाँ से फ्रंट ले लेता हूँ और टू इज टू वन कर देता हूँ। You can see here, आप इसको यहाँ पे रख दीजिए। ओके, और मैं इसको सेक्शन लेना चाहता हूँ तो बाद में हम सेक्शन भी ले सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ से हम जाएंगे सेक्शन और इसको सेलेक्ट किए, यहाँ पर जाके मैंने रख दिया। सो लुकिंग नाइस। तो इस तरह से भी हम कर सकते हैं, जस्ट डबल क्लिक here, और यहाँ से मैंने तीन का ले लेता हूँ। ओके, सी कुछ इस तरह से हमारा काम तो हो चुका है। अब हमारा टाइम आ गया है डायमेंशन डालने का। ठीक है, तो अब डायमेंशन डालने के लिए सबसे पहले तो टेस्ट कीजिए बाबा साइज वगैरह सब कुछ ठीक ठाक है कि नहीं है। ठीक है, तो आप क्या कर लो, रैपिड डायमेंशन का इस्तेमाल करो।
जैसा हम लोग स्केचिंग में करते थे वैसा ही यहाँ पर कर लेना है। रैपिड ले लीजिए और यहाँ पर देख सकते हो सारे टाइप दिया हुआ है, कोई इसमें परेशानी वाली बात नहीं है। जितना मैंने स्केचिंग में बताया था वैसा ही है। आपको पता ही है इन्फर्ड का मतलब हम हर तरह का डायमेंशंस ले सकते हैं, ठीक है। अब जरा हम लोगों को कॉपी कर लेना है, जो जो जैसा जैसा दिया हुआ है उसके हिसाब से हमें पूरे डायमेंशंस को अप्लाई कर देना है, ठीक है। सो नथिंग टू वरी, हम लोग क्या करते हैं सो देख लीजिए, you can see here, यहाँ से मैंने यहाँ तक लिया, सी ये काफ़ी अच्छा दिख रहा है, साइज वगैरह ठीक ठाक है ना, ओके। ये देख लीजिए परफेक्ट साइज दिख रहा है। अच्छा एक और चीज़ मैं करना चाहूँगा, ये जो बाउंड्री दिख रही है वो बाउंड्री हम हाइड करना चाहते हैं, तो यहाँ पे हम लोगों को ड्राइंग में चले जाना है, राइट क्लिक करना है और ओ सॉरी बाउंड्री यहाँ से नहीं जाएगा, मेन्यू में चले जाइए, प्रेफरेंस में चले जाइए, ड्राफ्टिंग में चले जाइए और यहाँ व्यू में जाके वर्क फ्लो इसको हटा देते हैं बॉर्डर को। एंड सी हमारे पास बॉर्डर्स गायब हो चुके थे, हमारे पास सफिशियंट स्पेस हो गया है। हालांकि अगर कर्सर लेकर जाएंगे तो ये हाईलाइट भी होता है, सो चिंता मत कीजिएगा, ठीक है। अच्छा I think ये टेक्स्ट का साइज, एरो का साइज काफ़ी सफिशियंट दिख रहा है। अगर आपको टेक्स्ट में कोई दूसरा फॉन्ट वगैरह चाहिए तो आप ले सकते हो। कैसे? मेन्यू प्रेफरेंस, यहाँ से ड्राफ्टिंग, और ड्राफ्टिंग में जाने के बाद ना आप इसको ज़रा कोलैप्स कर दो और इसको भी कोलैप्स कर दो, और यहाँ टेक्स्ट दिख रहा है हम लोगों को, डायमेंशन को खोलना है और यहाँ से टेक्स्ट में जाना है और ये रहा डायमेंशन टेक्स्ट, सी यहाँ से डायमेंशन टेक्स्ट है और इसमें जाके हम लोग अपनी पसंद का डाल सकते हैं। जैसे कि मुझे पसंद है कैलिब्री, तो मैं कैलिब्री ले लेता हूँ और यहाँ रेगुलर के जगह थोड़ा बोल्ड ले लेता हूँ और साइज जो है इतना ही रहने देता हूँ और ओके कर दिया। अभी अगर मैं डायमेंशन डालूंगा ना तो आपको कैलिब्री वाला फॉन्ट आएगा, you can see here, ये देखिए कितना मोटा मोटा दिख रहा है। सो I think ये काफ़ी अच्छा दिख रहा है। तो मैं अभी इसको और इसको दोनों को हटा देता हूँ और फिर से डायमेंशंस लेता हूँ, तो बड़ा नीट एंड क्लीन आने वाला है, ठीक है। इन्फर्ड ले लेता हूँ, नो प्रॉब्लम। यहाँ से यहाँ तक मैंने ले लिया ऐसा, अब देख सकते हो इधर से 70 है, इधर से 36 है। यहाँ से मैंने फिर ऐसा ले लिया एंड सी, यहाँ पे आपको पकड़ लेना है। अच्छा बाद में मैं अलाइनमेंट ठीक कर लूँगा, don't worry. यहाँ पर आप चाहो तो प्लेस ऑटोमेटिकली भी कर सकते हो, लेकिन ये सही नहीं रहेगा, ठीक है ना। सो आप इसके हिसाब से भी चलिए ज़रा, और इसको मैंने यहाँ पर कर दिया, you can see here, इस तरह से हम लोगों को लेना होगा। अच्छा अगर मैंने ये तीनों डायमेंशन डाल दिया तो टोटल डायमेंशन डालने की हमें ज़रूरत नहीं है, बट यहाँ दिखा दिया है तो हम ले लेते हैं। चलिए कोई परेशानी नहीं है इसमें। सी अब ये यार हटा दो, नहीं तो बार बार आपको परेशानी होगी। तो इस तरह का मैंने अरेंज कर दिया। ओके now looking nice. थोड़ा सा अगर आप ऊपर ले लें तो ज़्यादा बेहतर रहेगा।
कुछ इस तरह से। ओके, ठीक ठाक है। हालांकि इसकी ज़रूरत नहीं है तो आप डिलीट भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं इसमें, ठीक है। ओके, नाउ जो भी है आप इधर से ले लीजिए फिर से। Now select it कुछ इस तरह से। ओके, नाउ इसको भी ले लेते हैं यहाँ से। Now again इसको सेलेक्ट कीजिए, यहाँ से यहाँ तक ले लीजिए। इस तरह से हमें ज़रा ट्रैक कर लेना है, ठीक है। फिर हम इसको सेलेक्ट कर लेते हैं, इसको भी ट्रैक करके यहाँ पे रख देते हैं, ठीक है। और अगला स्टेप है यहाँ से पकड़ के सेंटर तक ले लेना, you can see here. Okay, now what, यहाँ से यहाँ तक लेना है, ये रहेगा मेरा ट्वेंटी। सो एकदम नीट एंड क्लीन दिखना चाहिए हमारा। और ये रहेगा मेरा सिक्सटीन, आप ऊपर रखें ज़्यादा बेहतर रहेगा। यहाँ से यहाँ तक, ये भी मैं ऊपर रख लेता हूँ, ज़्यादा अच्छा रहेगा। ये हो गया मेरा। सी एकदम नीट एंड क्लीन हमारा दिख रहा है, कोई भी फालतू चीज़ें नहीं आ रही हैं, ठीक है। यहाँ से भी देख सकते हैं हमारा ट्वेंटी का है, तो हम क्या करते हैं, select this point and this one, so you can see. I think इतना काफ़ी है हमारे लिए, और कुछ बाकी है क्या, ज़रा चेक कर लीजिएगा। I don't think यहाँ पर कुछ और बाकी है, सो ठीक है। चलिए अब हम ज़रा नीचे की तरफ आ जाते हैं। नीचे में क्या क्या है, ये हमारा सिक्सटीन, ये हमारा फोर्टी फोर। तो सिक्सटीन जो है यहाँ से पकड़ के हम यहाँ तक ले लेते हैं। सी इस तरह से हो गया। डिस्टेंस दिया है, डायमीटर यहाँ नहीं दिया हुआ है, don't worry. और यहाँ से पकड़ के यहाँ तक आप चाहें तो इधर भी प्लेस कर सकते हो। नीट एंड क्लीन होना चाहिए हमारा ड्राइंग पूरी तरह से। ओके, now यहाँ पर आप देख सकते हो, इसको बोलते हैं होल कॉल आउट। तो हम इसको क्लोज करने वाले हैं और इसके लिए एक अलग सा टूल है, उसको हम यूज़ करने वाले हैं थोड़ा सा। आ, उसके लिए हम इसमें चले जाते हैं लीनियर में, और लीनियर में जाने के बाद you can see here यहाँ पर एक है होल कॉल आउट, ठीक है। तो डायरेक्ट आपको ये सेलेक्ट कर लेना है और जैसा कि आप देख पा रहे हो ये टोटल आपको बता देगा कि चार होल है जिसका डायमीटर है सिक्स और डीप कितना है टेन। तो आप इसका इस्तेमाल आराम से कर सकते हैं। क्लिक कीजिए एंड क्लोज कीजिए, ये हमारा परफेक्ट आ चुका है। सी आप इसको कहीं भी प्लेस कर सकते हो अपने कन्वीनियंस के हिसाब से, you can see here. चलिए, तो ये साइड व्यू भी हमारा काफ़ी अच्छा हो गया है, लुकिंग नाइस। हम ज़रा इसको इधर रख लेते हैं। ओके, परफेक्ट दिख रहा है पूरी तरह से, साइज वगैरह भी गुड। अब इसके बारे में बात करते हैं, ये साइड व्यू के बारे में। तो पूरा डायमेंशंस हमें लेना होगा, you can see लिया मैंने।
ये लेता हूँ 16, यहाँ से यहाँ हो गया मेरा 32, और यहाँ से यहाँ हो जाएगा मेरा 44, फिर यहाँ से यहाँ हो जाएगा मेरा 64। ओके, नाउ सी, बाद में आपको अरेंज करना है तो आप कर सकते हैं। ओके, नाउ यहाँ पर जो है ना, ये जो ड्राइंग बनाया गया है वो थोड़ा सा अलग है लग रहा है। मैंने बुक से बनाया था, सॉलिड वर्क के बुक से, तो थोड़ा बहुत आपको अलग दिखाई देगा, बट यहाँ पर पार्ट लिस्ट वगैरह काफ़ी अच्छा है तो मैंने इसको ले लिया है। तो आप जहाँ से बनाए हो, ये फाइनल वाला असाइनमेंट से बनाया है अगर तो इससे लीजिएगा, और सॉलिड वर्क के बुक से बनाया है तो सॉलिड वर्क के बुक से आप लीजिएगा, ठीक है। सो नथिंग टू वरी, आप जहाँ से बनाए हैं वहाँ से आप ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। सो यू कैन सी, और क्या है इसमें भाई, अच्छा यहाँ पर एंगल तो नहीं दिया हुआ है, यहाँ पर हमें एंगल दे, देना पड़ेगा क्योंकि हमने एंगल लेके काम किया हुआ है। सी कुछ इस तरह से हो गया, और यहाँ रेडियस भी है तो आपको इधर रेडियस भी लेना होगा, and that's all about it. तो इस तरह से आपको लेना है, और यहाँ पर जाने के बाद आप चाहो तो कुछ ऐसा कर सकते हो। So it is looking nice, ठीक है। इस तरह से हम इसको प्लेस कर सकते हैं। नाउ सी ये हो गया हमारा अगला, यहाँ पर भी आप रेडियस ले सकते हैं। ओके, now what, और क्या, यहाँ पे डायमीटर है, आप चाहो तो होल कॉल आउट ले लो, नहीं तो यहाँ से आप डायमीटर का भी इस्तेमाल कर सकते हो। You can see like this, ठीक है। 14 डायमीटर है, आप इसको यहीं पे रहने दीजिए। सो कितना क्लीन दिख रहा है हमारा काम। ओके, आई होप इतना हमारे लिए काफ़ी है, ठीक है। अच्छा ये 9 का है तो हम लोगों को ये 9 लेना पड़ेगा। आ, इधर से हम जाते हैं इन्फर्ड में, ये वाला और ये वाला, ठीक, इसको बाहर रखेंगे हम कुछ इस तरह से, और कोशिश कीजिए यहाँ से हम लोग कुछ ऐसा रखने की। And that's all about it. जहाँ जैसी ज़रूरत हो उसके हिसाब से आप डिसीजन लीजिए। आई होप इस ड्राइंग में बस इतना ही है। और मैं एक और काम कर लेता हूँ, यहाँ से यहाँ तक का जो टोटल हाइट है, आप सेंटर के जगह पर मत रखिए, सेंटर मत रखिए, आप ऊपर ले लीजिए, ठीक है। तो मैं ऊपर ही रखता हूँ इसको, जैसा आपको लगता है सही। और कुछ बाकी है क्या? मुझे नहीं लगता। अच्छा यहाँ पर ये ऑप्शन दिया हुआ है एम सिक्सटीन इंटू टू, तो क्योंकि मैंने बताया है कि बाबा हमने सॉलिड वर्क के बुक से लिया है। चलिए तो और भी चेक कर लेते हैं यहाँ पर क्या-क्या है, और मुझे तो कुछ दिख नहीं रहा। इसके बारे में बात करेंगे तो आपको मिल सकता है, जैसे मैं यहाँ पर चाहता हूँ अगर कुछ और लेना तो आप ले सकते हो, नो प्रॉब्लम, ठीक है।
बाकी अगर आपको लेना है होल कॉल आउट तो आप इसको हटाइए पहले और यहाँ पे जाइए और यहाँ से आप होल कॉल आउट आराम से इंसर्ट कर सकते हो। सी आ, इस तरह से हम कुछ ले सकते हैं, दिख रहा है आपको। सो लुकिंग नाइस। ये हमारा फर्स्ट पार्ट जो है वो काफ़ी अच्छे से आ चुका है, ठीक है। ओके, मैं इसको क्लोज कर देता हूँ। देखिए कितना नीट एंड क्लीन आया हुआ है, है, है ना? आ? ओके, अगली चीज़ क्या है सो देखते हैं। इसमें हम डबल क्लिक करेंगे और यहाँ से आपको हिडन को ऑन कर लेना है कुछ इस तरह से। मैं टू डी सेंटर लाइन ले लेता हूँ, एक लिया और दो लिया, अप्लाई। अगेन मैं इसको लेता हूँ और इसको लेता हूँ, ओके कर दिया, ठीक है। आप देख सकते हैं यहाँ पे आप डबल क्लिक करेंगे तो ये ऑन हो जाता है। आप इसको ज़रा ऊपर कर लो, ओके, डबल क्लिक कर लो। ये देखो सेट एक्सटेंसिव एक्सटेंशन इंडिविजुअली आपको ऑन करना पड़ेगा, तभी आप इंडिविजुअली ले सकते हो, ठीक है। चलिए, तो ये हो चुका है। अभी हम इसके बारे में बात करेंगे। तो देख सकते हो यहाँ पर क्या है। सो मैं तो यहाँ पर ये डायमेंशन डाल देता हूँ, thirty two by thirty two का आराम से ले लेते हैं। सी ये हो गया और यहाँ से हम ये भी ले लेते हैं। ओके, इस तरह से मैंने thirty two by thirty two का ले लिया। अगला क्या है, अगला यहाँ पर है सेवन, ये मेरा फोर, what ever जो भी है आप यहाँ से ले सकते हैं। और अगर ये नहीं चाहिए तो आप यहाँ से क्या कर सकते हो, होल कॉल आउट का इस्तेमाल कर सकते हो। सी यहाँ पे आपको टोटल दिखाई देगा। तो इस तरह से हम कर सकते हैं। यहाँ पर देख लीजिए जिस टाइप का हमने होल लिया है उस टाइप का हमको डिटेलिंग दिखाई देगा, याद रखिएगा। और यहाँ से हम ज़रा इसको ओके, चलिए तो ये देखिए यहाँ पर हमें क्या दिख रहा है, ये हमें कॉमा दिख रहा है। तो ये जो चीज़ें हैं, आप वन सेकेंड, ये कॉमा हटाने के लिए हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर हमें डॉट चाहिए, ठीक है। तो मैं इसको डिलीट कर लेता हूँ ज़रा। तो देखिए वो कॉमा हटाने के लिए हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर मेन्यू में चले जाइए, प्रेफरेंस में चले जाइए और ड्राफ्टिंग में चले जाइए। ड्राफ्टिंग में जाने के बाद आपको टेक्स्ट में जाना है और यूनिट में जाना है, ये यूनिट, और यूनिट में जाने के बाद आपको कॉमा के जगह पर आपको क्या कर देना है, पीरियड कर देना है। तो ये काम आपको ध्यान में रखना है। अगर मैं यहाँ पर जाता हूँ, देखो ये सब आपको ध्यान में रखना है कहाँ कहाँ पर जाना है। इसको मैं ज़रा सा कॉलेप्स करता हूँ, इसमें जाना है एनोटेशन में, या तो डायमेंशन को खोल लीजिए, डायमेंशन को खोलिए और यहाँ टेक्स्ट है, टेक्स्ट में जाने के बाद यूनिट, और यूनिट में जाके अगर आपने कॉमा रखा तो कॉमा आएगा, अगर आपने पीरियड रखा तो डॉट आएगा। तो ये आपको ध्यान में रखना है। ओके, अब मैं यहाँ से वही काम करता हूँ, फिर से लीनियर में गया, होल कॉल आउट लिया और इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ। सो you can see अभी क्या आ रहा है, हमारा कॉमा आ रहा है, सॉरी डॉट आ रहा है।
तो ये छोटी छोटी चीज़ें हैं। सी संक मतलब काउंटर संक है, और जो भी पैरामीटर्स यहाँ पर दिए गए हैं उन सबको हम अभी डाल देते हैं, ठीक है। सो you can see हम यहाँ पर डायमेंशन डालने वाले हैं। तो टोटल डायमेंशंस का कितना है, ये हमने सेवन का ले लिया, और बाकी के तो ज़रूरत ही नहीं है, यहाँ पर सब कुछ दिया हुआ है, बट आपको चाहिए तो आप दिखा सकते हो। जैसे इन दोनों के बीच का एंगल तो पता ही है सिक्सटी डिग्री का दिख रहा है, यहाँ पर सिक्स है, ये डेप्थ वगैरह एंगल पे डिपेंड करता है, तो ये सब तो दिया हुआ है। तो खैर यहाँ पर हमें ज़्यादा कुछ लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, लेकिन फिर भी आपको लगता है दिखाना चाहिए तो आप यहाँ से ऐसे कुछ दिखा सकते हो। और प्रिसीजन वगैरह भी हम कंट्रोल कर सकते हैं, यहाँ से देख लीजिएगा, ये तो टॉलरेंस है, मैं बताने वाला हूँ टॉलरेंस, ये प्रिसीजन वगैरह भी है, तो आप देख सकते हो प्रिसीजन कितना आएगा। सो ये गलत हो जाएगा, so don't think about it. मैं यहाँ पर ज़ीरो ही रखता हूँ, नो प्रिसीजन, इसकी ज़रूरत भी नहीं है तो आप यहाँ पे मत रखिए, ठीक है। सो ये ऑटोमेटिक रहेगा, इतना काफ़ी है इन दोनों ड्राइंग्स के लिए। अच्छा, एक और चीज़ जो काफ़ी ज़रूरत है, लोकेशन। लोकेशन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ से यहाँ तक का हम ले लेते हैं, एक ये हो गया, फिर यहाँ से यहाँ तक का ले लिए, ये हो गया दूसरा, फिर आपको यहाँ से यहाँ तक भी लेना है तो ले लीजिए, ठीक है। ये हो गया मेरा तीसरा। सो that is enough, ये हमारा काम हो चुका है। लोकेशन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, और ये भी आप चाहो तो सेंटर तक दिखा सकते हो, तो कोई इशू नहीं है इसमें। And here you can see, okay, close it. Now अब हम इसको ज़रा साइड में रखते हैं, ठीक है। तो जैसा कि आप देख पा रहे हो, ये काफ़ी हमारा बड़ा ही सटीक ड्राफ्टिंग हो चुका है। थोड़ा हम लोगों के अलाइनमेंट को ध्यान में रखना होगा, क्योंकि अलाइनमेंट हमारा गलत नहीं होना चाहिए। ओके, now looking nice, ठीक ठाक है। और मैं ज़रा इसको पकड़ के थोड़ा सा सरका देता हूँ, ठीक ठाक। ओके, थोड़ा ऊपर की तरफ, सी देख लीजिए काफ़ी है, यूनिफॉर्म लग रहा है हमारा सब कुछ। और यहाँ पर भी जाते हैं हम, इसके लिए क्या-क्या लगेगा सो हम बता देते हैं आपको। अगर थोड़ा और बड़ा करना है तो आप बड़ा भी कर सकते हो, डायमेंशन को प्रॉपरली दिखाने के लिए हमें बड़ा करना ही चाहिए। समझ में आई बात? ओके, नाउ ध्यान से देखिए इसका क्या है डायमेंशन, सो हम बात करेंगे इसकी। चलिए, तो इसके लिए हमें क्या करना होगा, ये ले लीजिए, मेरा 14.5 का है, और चाहो तो इन दोनों के बीच का हम एंगल, वन सेकेंड, एंगल चाहिए मुझे, यहाँ से पकड़ के आप, गलत हो गया, इसको हम डिलीट करेंगे और इसका हम डायमीटर भी ले सकते हैं, you know यहाँ से यहाँ तक का हम 8.6। अगर आपको डायमीटर चाहिए ना तो ये जो है इसका इस्तेमाल कीजिए आप, सिलेंड्रिकल वाला, ठीक है। इस तरह का हम काम कर सकते हैं। ओके, बाद में आपको यहाँ से यहाँ तक का कटआउट को भी दिखाना है तो आप दिखा सकते हो। ये पॉइंट टू पॉइंट हो गया, तो यहाँ आपको इन्फर्ड लेना होगा। ये टू एम एम का है, आप इसको ज़रा सा साइड में भी ले सकते हैं, इसको पकड़ के थोड़ा ऊपर कर दीजिए, ठीक है। ये हमारे लिए सही नहीं आ रहा है तो हम लोगों को फिर से ज़रा लेना होगा। यहाँ पॉइंट नहीं चाहिए, इस पॉइंट से गलत हो गया। खैर ये भी ज़रूरी है, आप इसको ले सकते हो, कितना डेप्थ है कितना नहीं, तो ये प्रॉपरली काम हमें करना होगा। अच्छा, इसकी टोटल डेप्थ हम ले लेते हैं, मतलब यहाँ से कुछ इस तरह से चाहो तो आप ले सकते हो। एंड then इसको हम ज़रा ऊपर की तरफ कर देते हैं, ठीक है ना, सी लाइक this. और क्या चाहिए हम लोगों को, और तो मुझे कुछ लग नहीं रहा है, ठीक है। इसका डायमीटर दिखा देते हैं हम लोग। यहाँ पर आपको सिलेंड्रिकल लेना होगा, सी कुछ इस तरह से हमें देखना पड़ेगा, सी। तो ये हमारा हो चुका है। अच्छा, ये एंगल तो हमें 120 का ही लेना है, बट ये ऐसा आ रहा है तो हमें क्या करना होगा, इन्फर्ट लेना होगा, या तो हटा के फिर से आपको लेना चाहिए। इधर से आप चाहो तो एंगल भी कैलकुलेट कर सकते हो, ठीक है। सी यहाँ पर सिक्सटी वन ट्वेंटी डिग्री का आ रहा है, सो लुकिंग नाइस, कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप इसको यहाँ पर प्लेस कर सकते हो। ओके, हालांकि ये अंडरस्टूड है, लोग जानते हैं 118 और 120 ही लेना है इन दोनों के बीच में, ठीक है ना। और क्या है इसकी बात करते हैं फिर, ठीक है। सो जैसा भी लगता है हम उसके हिसाब से काम करेंगे। यहाँ पर भी वही एंगल लेना है, ले सकते हैं। ओके, now inferred, मैंने इसको सेलेक्ट किया, 18 ले लिया, फिर इसको लिया और यहाँ से क्लिक कीजिए एंड then इसको लीजिए। उप्स, ये गलत हो गया थोड़ा, तो शिफ्ट प्रेस करके आप चाहो तो डीसेलेक्ट कर सकते हो, या तो यहाँ पे अंडू कर दीजिए, ये ऑफ नहीं होगा हमारा, आपको परेशानी कम होगी ज़रा। ये पॉइंट हो गया और दूसरा जो है हमारा ये पॉइंट हो गया। सो you can see कुछ इस तरह से हम लोग ले लेते हैं। अगर आपको लेना है एंगल तो आप यहाँ से भी एंगल दिखा सकते हैं। सी सो लुकिंग नाइस। जो जो डायमेंशंस दिया हुआ है आप लोगों को ले लेना है और यहाँ पे आपको क्लिक करना होगा लाइक this. 2 mm काफ़ी है हमारे लिए। और क्या है इसमें, मुझे तो नहीं दिख रहा कुछ। अच्छा, एक और चीज़ यहाँ पे हम लोगों को एक ये पॉइंट और दूसरा जो है ये पॉइंट ले लेना है, 11.5 का ले लेना है सी। और, और क्या है भाई, तो मैंने यहाँ से लिया और यहाँ तक लिया। ये डायमीटर आ गया है, इस तरह से ले लेते हैं हम लोग। सी ठीक ठाक। ओके, now see ये हमारा पूरा काम हो चुका है। एंड then close कीजिए इसको। ये देख लो पूरी के पूरी तरह से हमारा काम हो गया है, आप देख सकते हैं। थोड़ा इधर सरका देते हैं हम लोग लाइक this. चलिए, तो ये भी हो गया हमारा काम। अच्छा, इसको भी देख लेते हैं ज़रा। इसमें हमें सबसे पहले तो डायमीटर डालनी होगी। आ, यहाँ से हम डायमीटर ले लेते हैं। सी 12 का डायमीटर ले लिया। आप चाहो तो इधर से मैं हॉरिजॉन्टल कर देता हूँ, ठीक है। अब बाकी का ये काम रहेगा। तो इसमें क्या है, ये भी डायमीटर है, है ना। तो यहाँ पर हमने अगर काउंटर संक होल वगैरह दिखाया रहेगा तो यहाँ पे आप होल कॉल आउट का इस्तेमाल कर सकते हैं, बट यहाँ पर हमने होल कॉल आउट नहीं लिया है, ठीक है, सॉरी होल ही नहीं लिया है, तो हमको ये मैनुअली करना होगा। तो जैसा कि आप देख पा रहे हो, मुझे आ, यहाँ से यहाँ तक का टोटल डिस्टेंस दिखाना होगा जो कि 10.8 का है। और ये ले लेता हूँ मैं, इसको पकड़ा, फिर इसको पकड़ा, ये ले लेता हूँ 4, ठीक है, कुछ इस तरह से हमने ले लिया। अच्छा, ये तो पहले से ही है। अभी और क्या चाहिए हम लोगों को, और कुछ नहीं चाहिए। इन दोनों के बीच का एंगल हम कैलकुलेट कर लेंगे। ये लेता हूँ, इन दोनों के बीच का एंगल हमने लिया 90 डिग्री का। So you can place it here. और बाकी कुछ भी नहीं है, इतना काफ़ी हमारे लिए, ठीक है। ये डायमीटर सेम सेम है। अच्छा, एक और चीज़, यहाँ से यहाँ तक का जो डिस्टेंस है वो भी हमें लेना पड़ेगा। यहाँ पे क्लिक करके इसको भी ले लेते हैं, ठीक है। 0.8 है तो हम लोगों को ये लेना होगा। अच्छा, प्रिसीजन वगैरह आपको चाहिए तो यहाँ पर देख सकते हो, बाकी ज़रूरत तो है नहीं इसमें। ये देख लीजिए, तो इतना पार्ट हमने इसमें इस शीट में पूरी तरह से इंसर्ट कर दिया है। अगर कोई और पार्ट है तो हम उसको यहीं पर बिठा देते हैं। चलिए देखते हैं ज़रा। तो मैं इसको पकड़ के कुछ यहाँ पे रख देता हूँ और इसको भी पकड़ के इसके सीधा में रख दिया मैंने। सो I think ये हमारे लिए एनफ होगा।
ठीक ठाक है। ओके, नाउ इसको हम ज़रा अरेंज कर देते हैं थोड़ा, सी लाइक this, काफ़ी अच्छा है। You can see here perfect दिख रहा है हमारा। अगर मैं यहाँ पर कोई और पार्ट दिखाना चाहूँ तो आराम से दिखा सकता हूँ, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। जगह हमें कम यूज़ करना है, काम हमें ज़्यादा करना है। तो अगर मैं चाहूँ तो इसके जगह पर ये तो हमारा तीन पार्ट तो हो चुका है, आ, ये भी मैंने दिखा दिया है उधर, ये ये हम ले लेते हैं, ठीक है। तो इसके लिए हम बेस व्यू में चले जाएंगे और फिर से हम ओपन कर लेंगे, इसको ले लेता हूँ। जैसा कि आप देख पा रहे हो ये मेरा फ्रंट व्यू लेना है और यहाँ से टू इस टू वन कर देता हूँ। अगर ये सही है, राइट साइड से भी ले सकते हैं। यहाँ पर थ्रेडिंग वगैरह या तो मैं क्या करता हूँ फाइव इस टू वन कर देता हूँ। ये काफ़ी अच्छा दिख रहा है। अगर आप प्रॉपरली डायमेंशन दिखाएं तो चलेगा, नहीं तो रेशियो कर देते हैं। पाँच के जगह पर मैं तीन ले लेता हूँ, नो प्रॉब्लम, ये हमारे लिए काफ़ी है, ठीक है। थ्रेडिंग डिटेल में लिया गया है तो इसमें थोड़ी सी प्रॉब्लम आपको आ सकती है, तो चिंता मत कीजिए, ये हमारे लिए सफिशियंट है। ओके, अब इसमें देखिए हमें क्या-क्या दिखाना है। सो कुछ नहीं दिखाना है आपको, पूरा डायमेंशंस अच्छे से प्रॉपरली दिखाना होगा। यहाँ पर हम सिलेंड्रिकल ले लेते हैं, इसको पकड़ेंगे, फिर इसको पकड़ेंगे। Now see, ये मेरा लगता है थोड़ा सा हॉरिजॉन्टल तो ले लेना है, बट यहाँ पर डायमीटर भी दिखना चाहिए ना, या तो फिर एम सिक्स दिया हुआ है, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं, एम सिक्स है तो यहाँ पर हम ऐड भी कर सकते हैं कुछ, अगर टाइप करना है तो हम लोगों को टाइप भी करना है। यहाँ पर आए, आएगा आपका ऑप्शन, आप यहाँ से टाइप भी कर सकते हो। और यहाँ से आप ऐसा कर दो तो आपका काम हो जाएगा, ठीक है। ओके, तो यहाँ पर मैंने इसको प्लेस कर दिया, आप आराम से वहीं पे टाइप कर सकते हो, नो इशू। अगला स्टेप क्या है, यहाँ से सिक्स और फोर लेना है। टोटल हाइट हमारा सिक्स का है, देखते हैं क्या होता है क्या नहीं। सो एट का है तो मतलब यहाँ से ये जो पॉइंट है मुझे चेंज करना होगा, यहाँ तक लेना होगा। ये सेवन है, जैसा कि मैंने बताया ये मैंने बुक से लिया है तो इसलिए थोड़ा सा डायमेंशन में फ़र्क आ सकता है, बट यहाँ आपको पता ये चल रहा है कि डायमेंशन आप अप्लाई कैसे करते हो, वही हमारा पर्पस है इस सेशन का। सो ज़्यादा टेंशन मत लीजिए। अगर आपको रेडियस लेना है रेडियस ले सकते हैं आराम से, और मैं इसको ज़रा हॉरिजॉन्टल कर देता हूँ। सो लुकिंग नाइस, काफ़ी अच्छा दिख रहा है हमारा। अच्छा, और कुछ है क्या डालना है इसमें? बाकी मुझे नहीं लगता। इसमें टोटल डायमीटर दिखा देता हूँ, आ, इसको भी दिखा दिए तो भी चलता है। So direct you can select this line, this line. So ये मेरा दस का है, looking nice, okay no problem. अगला स्टेप है हमारा कुछ नहीं, ये मेरा फोर था, नहीं है, टू है, क्या है। सो सो आई थिंक ये हमारे लिए एनफ हो गया है, ठीक है। अगर मैं टोटल डायमेंशन दिखा दूं तो भी चलेगा। यहाँ से आपको पकड़ के इधर ले लेना है, ओके ठीक है। ये भी पार्ट हमारा देख लो कंप्लीट हो गया I think, ठीक है। तो ये हमारा एक शीट जो है वो कंप्लीट हो चुका है। मैंने इसमें एक पार्ट, दो पार्ट, तीन, चार, पाँच और ये छः पार्ट ले लिया है, ठीक है। अब हम इसको क्या करेंगे, सेव कर लेते हैं, ठीक है। पिछले सेशन में हमने इस शीट को पूरा कंप्लीट कर लिया था। इसमें कुछ एरर्स अगर होंगे तो आप जरूर एक बार चेक कर लीजिएगा। जैसे कि यहाँ पर ये एरो काफ़ी बड़ा दिख रहा है तो आपको यहाँ पे डबल क्लिक करना है और यहाँ पर जाके क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इसको आप आउट कर सकते हो। तो इस तरह के छोटे-छोटे एरर्स होते हैं जो हमें ठीक करना चाहिए, ठीक है। जैसे ये प्रॉपर दिख रहा है हमारा। अभी देखिए यहाँ का एंगल मैंने डालना मैं भूल चुका हूँ, तो हम लोगों को ज़रा ध्यान से वो सारी चीज़ें कंप्लीट करनी है जो ड्राइंग के लिए इम्पॉर्टेंट है। आप देख सकते हो ये हमारे लिए काफ़ी अच्छा हो गया है, ठीक है। तो अभी देखिए यहाँ पर थोड़ा बहुत हम लोगों को अच्छे से काम कर लेना होगा, थोड़ा बहुत इसको एडजस्ट करना होगा ताकि हमारा ड्राइंग एकदम बिल्कुल यूनिफॉर्म लगे, ठीक है। किसी तरह का हैंकी पैंकी नहीं लगना चाहिए, एकदम बिल्कुल नीट एंड क्लीन लगना चाहिए, ठीक है। और इसमें मुझे कुछ दिख तो नहीं रहा है, ठीक है। I think ये शीट हमारा कंप्लीट हो चुका है पूरी तरह से। अगर चाहें तो एक पार्ट हम यहाँ पर बिठा सकते हैं, बट नहीं बिठाऊंगा मैं, इसको हम कंट्रोल एस कर देते हैं। अब मुझे अगर यहाँ पर कुछ लिखना है, DigitalCADD Solutions वगैरह कुछ लिखना है, या फिर bench vice assembly complete assembly का यहाँ पर आप नोट ले सकते हो, नोट लीजिए। और यहाँ पर हमको DigitalCADD टाइप करना है। आप यहाँ से चाहें तो इसको सेलेक्ट करके इसको डिलीट कर सकते हो आप, कंट्रोल ए एंड डिलीट मारिए इसको। और यहाँ से आपको DigitalCADD Solutions ओके डालना है तो आप डाल सकते हो। साइज वगैरह बड़ा करनी है तो यहाँ से हम एरियल के जगह पर कैलिब्री वगैरह ले लेते हैं। And here you can see we love Calibri and make it bold. सबको सेलेक्ट करके आप इसको बोल्ड कीजिए, ये बोल्ड हो गया, एरियल ही आ गया। यहाँ पर मैं अजीब दिख रहा है ये तो। <laughs> तो जो भी फॉन्ट आपको चाहिए है ना, आप यहाँ से ले सकते हो। बड़ा करना है यहाँ से हम जाएंगे, साइज इसका 3.5 के जगह पर मैं 8 कर देता हूँ, ये काफ़ी बड़ा हो रहा है। सो you can see 8 के जगह पर मैं 7 कर सकता हूँ, यहाँ पे 7 काफ़ी अच्छा है, ओके ठीक ठाक है। यहाँ से मैंने DigitalCADD Solutions डाल दिया। ओके, मैं बताऊंगा आपको लोगो वगैरह कैसे इंसर्ट करना है। सो या तो फिर यहाँ पर बेंच वाइज assembly डाल सकते हो, यहाँ पर कंपनी का लोगो डाल सकते हो। एडिट करना है तो यहाँ से डबल क्लिक कीजिए, डबल क्लिक करने के बाद यहाँ पर एडिट आपको करना होगा, बेंच वाइस assembly, और यहाँ से हम सेटिंग में चले जाते हैं, 7 ले लिया। यहाँ पर आपको कैलिब्री लेनी है तो कैलिब्री ले सकते हो, और मैंने बोल्ड कर दिया, ठीक है ना, and then close it. So इस तरह का मैंने यहाँ पर क्लिक किया एंड then close कर दीजिए। अच्छा, ये कहाँ से आ गया मेरा, ये एरो जो है हमें नहीं चाहिए यहाँ से, मतलब टर्मिनेशन ऑप्शन हमें नहीं चाहिए, ये गलती हो गया हमारा। सो जस्ट राइट क्लिक करके आप रिवर्स डायरेक्शन, या तो इधर भी नहीं चाहिए हम लोगों को, ठीक है, उसको मैं ज़रा अंडू कर लेता हूँ, कंट्रोल जेड करके डबल क्लिक करूँगा। यहाँ से हम लोगों को बेंच वाइस ले लेना है, बेंच वाइस assembly, ओके ठीक ठाक। चलिए, तो ये हमारा हो चुका है, कंट्रोल एस। अभी हम क्या करते हैं, एक नया शीट इंसर्ट करते हैं। इधर जाता हूँ, न्यू शीट लेता हूँ, यहाँ से वही साइज लूँगा, ओके, और ये मेरा दूसरा शीट आ चुका है। जो भी आपको लगता है, डेट पंद्रह पाँच, अ, दो हज़ार बाईस ले लेता हूँ, एंटर, जो भी है, Rahul Soni, enter, Akash, enter, DigitalCADD, okay, enter, and then यहाँ से आपको क्लोज कर लेना है। जो भी डालना है यहाँ पर आप डालिए, नो प्रॉब्लम। अब जो assembly का नाम होगा वो यहाँ पर आ चुका है, बेंच वाइस 1 मैंने assembly का नाम दिया हुआ है। और यहाँ पर देखिएगा तो ये रहेगा मेरा शीट नंबर 1 और ये रहेगा मेरा शीट नंबर 2। तो अगर आप चाहो तो शीट नंबर 1 को अभी थोड़ा कोलैप्स कर सकते हो, और ये अभी हम लोग शीट नंबर 2 में है। आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको दिखाएगा, क्या दिखा रहा है यहाँ पे, थोड़ा मैं इसको वर्क एक्टिव है, मतलब अभी हम लोग इस पे काम कर रहे हैं। और मैंने अगर इस पे डबल क्लिक किया तो ये देखो वर्क एक्टिव हो गया, यानी शीट नंबर 1 हो गया हमारा एक्टिव। अभी मैं यहाँ पे इसको कोलैप्स कर देता हूँ और शीट नंबर 2 पे डबल क्लिक करता हूँ तो ये मेरा शीट नंबर 2 एक्टिव हो गया है, ठीक है।
तो आपको जैसा लगता है आप ले सकते हैं। बाकी का पार्ट मैं यहाँ पर इंसर्ट कर देता हूँ, देख लीजिएगा। तो बाकी के ये मेरे पार्ट हैं, ये पाँच नंबर वाला पार्ट जॉ स्क्रू है, ओके। ये मुझे ऐसा नहीं चाहिए, मुझे कैसा चाहिए मैं बता देता हूँ। मैं इसको रोटेट भी कर सकता हूँ, नो प्रॉब्लम। और थोड़ा स्केल बड़ा करना चाहता हूँ, काफ़ी बड़ा हो गया ये तो। रेशियो में डालता हूँ 1.5, ये थोड़ा सा हो गया। देन यहाँ से मैं फ्रंट वगैरह ले लेता हूँ, तो ले लिया मैंने, नहीं तो मैं क्या करने वाला हूँ, इस तरह से जाता हूँ और मैंने यहाँ वेक्टर जो है इसको हम फ्लिप कर देते हैं। ऐसा ऐसा नहीं काम कर रहा है। अच्छा नॉर्मल फेस जो है, अच्छा वन सेकेंड, मैं इसको ज़रा टॉप से ही लेता हूँ और बाद में हम इसको क्या करेंगे, रोटेट कर लेते हैं, ठीक है। जैसा कि आप देख पा रहे हो ये होल वाला पोर्शन हमें आ, अच्छे से चाहिए। टॉप के जगह पर मैं बॉटम, बॉटम तो नहीं चलेगा, यहाँ से टॉप राइट फ्रंट नहीं चलेगा, राइट ले लेता हूँ। Right is okay, see right is perfectly done. इसको मैंने यहाँ पर क्लिक कर दिया। इसका क्या है, हमें साइड व्यू या टॉप व्यू लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। मैं इसको क्लोज कर देता हूँ। You can see here perfectly done. Dimensions के लिए भी काफ़ी स्पेस है हमारे पास। और ये भी ले लेता हूँ मैं बेस व्यू, ये लिया मैंने, और इसको ले लेते हैं। डबल क्लिक कीजिए, स्केल थोड़ा बड़ा कर देता हूँ, ये भी काफ़ी अच्छा दिख रहा है। ओके, एक चीज़ मैं बोलना चाहूँगा, एसोसिएटिव अलाइनमेंट यार ऑन रखो, नहीं तो क्या होता है कभी-कभी हम लोगों का काम बड़ा ख़राब हो जाता है, ठीक है। और ये तीसरा पार्ट है हमारा बेस प्लेट, मैं इसको भी ले लेता हूँ यहाँ से। This is the base plate. Scale double कर देता हूँ, चाहिए तो ये रख लो, या तो फिर one is to one is enough for us. और इसको पकड़ के हम ज़रा साइड व्यू में भी दिखा देते हैं, ठीक है, लाइक this. ये हमारा हो चुका है। एक और पार्ट है हमारा ये वाला, तो मैं बेस व्यू में जाता हूँ, ओपन, और ये मेरा पार्ट है वो, ठीक है। तो इसके लिए मैं यहाँ से फ्रंट में जाता हूँ, ये हमारे लिए परफेक्ट दिख रहा है, यही व्यू हमें चाहिए। टू इज टू वन कर देता हूँ, ये काफ़ी अच्छा दिख रहा है। और इसको हम ज़रा साइड में ले लेते हैं। You can flip the direction. One second, ज़रा सा मैं प्रोजेक्शन मेथड को बदल देता हूँ यहाँ पे। ये नहीं आ रहा है, मतलब स्टैंडर्ड, अच्छा ठीक है, इतने सारे प्रोजेक्शन ले लिए इसकी वजह से नहीं आ रहा है। तो खैर ये चिंता की कोई बात नहीं है, हम इसको ठीक कर सकते हैं, इसमें कोई बड़ी वाली बात नहीं है हमारे पास। और ज़रा हम इसको इधर ले लेते हैं, ठीक है।
सो जो भी रहेगा आराम से काम करेंगे हम लोग। और इसको हम प्रोजेक्ट कर लेते हैं। सो वन सेकेंड, ये पार्ट हमारा सेलेक्टेड होना चाहिए, प्रोजेक्शन, इसको हम फ्लिप कर लेते हैं, ठीक है। इतने तो हमें चाहिए ही चाहिए, बराबर ना। ओके, हम ज़रा इसको नज़दीक ले लेते हैं, इसको भी नज़दीक ले लिए। इस पार्ट को हम कहीं और लगा देते हैं यार, या तो इसके नीचे हम कर देते हैं ज़रा, और इसको हम ज़रा इधर ले लेते हैं, इसको हम ज़रा इधर ले लेते हैं। प्रॉपरली हमें एडजस्ट तो करना ही पड़ेगा ना। ओके ना, ये, ये हमारे लिए काफ़ी अच्छा है। डबल क्लिक करेंगे इसको, यहाँ से हमें हिडन ले लेना है। ओके, ये उल्टा आ गया है तो हमें क्या करना होगा, ज़रा प्रोजेक्शन मेथड जो है ना वो हमें हटाना पड़ेगा। मैं क्या करता हूँ, इसको पकड़ लिया और इसको पकड़ लिया, दोनों को डिलीट कर देता हूँ। अभी मैं इस पर डबल क्लिक करता हूँ, यहाँ से मैंने फर्स्ट एंगल कर दिया, ये काफ़ी ज़रूरी था। इसको पकड़ के हमने ये कुछ ऐसा ले लिया और फिर हमने इसको पकड़ा एंड then ये, ये हमारे लिए काफ़ी हो जाएगा फिर, I think. Just double click और यहाँ से हमने इसको ऐसे लिया एंड then okay कर दिया। सी, ये काफ़ी हो गया हमारे लिए, ठीक ठाक है। ओके, तो इतना हमारे पास है। अभी मैं इस पर डबल क्लिक करता हूँ, यहाँ से भी हिडन ले लिया और यहाँ पे भी डबल क्लिक करके इसको भी हिडन कर देना है। ये थोड़ा सा प्रोसेस जो है वो टाइम टेकिंग है, ऐसा नहीं कि सब कुछ इतने आसानी से हो जाता है एक झटके में, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। हम लोगों को मेहनत तो करनी होगी, याद रखिएगा हमेशा, मेहनत के बिना कुछ नहीं होता। <laughs> ये लीजिए, एक दो अप्लाई, एक दो अप्लाई, एक दो अप्लाई, then यहाँ से भी हम ले ही लेते हैं अप्लाई। नाउ ये और ये अप्लाई, काफ़ी है हमारे लिए, इतना काफ़ी है। इसको और इसको ले लिया, ओके। अच्छा, एक और चीज़ हमें ध्यान में ये बात रखनी है कि बाबा सेंटर लाइन, सेंटर मार्क को हमें छोड़ना नहीं है, ठीक है, क्योंकि डायमेंशनिंग के समय हम लोगों को परेशानी आ सकती है। So always remember that.
आ, ये हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, अप्लाई, और यहाँ पर कुछ और नहीं है, ठीक ठाक। Okay, so let's apply the dimensions starting from this one. I think ये हम ऊपर रख लेते हैं और इसको ज़रा सा हम नीचे कर देते हैं, ठीक है। तो चलिए फिर इसको हम डायमेंशन डालना स्टार्ट करेंगे। जैसा कि आप देख पा रहे हो ये रहेगा। आप चाहें तो यहाँ पर ब्रोकन आउट कर सकते हो, जैसा कि यहाँ पर दिखाया गया है। तो मैं यहाँ से लेकर यहाँ तक इसको काट दूंगा, ठीक है। मैंने आपको डिटेल में समझाया है। ये ले लिया, सिंगल साइडेड नहीं, रेगुलर चाहिए, और रेगुलर में जाने के बाद ये ले लेता हूँ, ठीक है। सबसे पहले व्यू लिया मैंने और इस पोर्शन पे क्लिक किया। क्योंकि डिटेल थ्रेडिंग अप्लाई किया गया है तो मे भी हो सकता है थोड़ा सा हम लोगों को टाइम लगे। ओके, इन दोनों के बीच में मैंने ले लिया लाइन वन और लाइन टू ले लिया है। अब इन दोनों के बीच में जो गैप है वो आप सेट कर सकते हो। यहाँ से जो गैप है वो मैं छः का ले लेता हूँ और इंटर कर दिया और यहाँ से अप्लाई कर देना है। सी, ये हमारा काम हो चुका है। ओके, now close it. अच्छा, यहाँ पे हम लोगों को डबल क्लिक कर लेना है। सी, डबल क्लिक, तो क्या होगा, फिर से वही डायलॉग बॉक्स हमारा खुल जाए, खुल जाएगा। खुलने के बाद आप इसमें जो भी मॉडिफिकेशंस वगैरह करना चाहते हैं, जैसे हैचिंग का आपको साइज जो है वो कम करना है, वन का करना है, तो आप कर सकते हैं। Then okay कर दीजिए। ओके, सी ये हमारा परफेक्ट हो चुका है। अभी जो भी मैं डायमेंशंस डालना चाहूँ इसमें आराम से डाल सकता हूँ। देखो अभी क्या क्या डालना है। सो ये देख लो 82 का है टोटल, कहाँ से कहाँ तक 82 का है भाई। तो टोटल थ्रेडिंग वाला पोर्शन जो है वो 82 का है। तो आप यहाँ से क्या कीजिए, रेगुलर लीजिए और you can see the first point, this is the first, और यहाँ पे आपको क्लिक करना होगा this one. Here you can see 82 आ चुका है हमारा। मैं इसको यहाँ पे रख देता हूँ और अगर ब्रेक किया हुआ है तो आप देख सकते हो यहाँ पर जोक का साइन आ चुका है, तो आपको वो दिखाएगा वहाँ पे, ठीक है। अब जो भी है, मैं फिर क्या करता हूँ कि यहाँ से लेकर के यहाँ तक ले लेता हूँ। This is 10, okay, then यहाँ ले लिया मैंने 24, और यहाँ पे डायमीटर बाद में दिखाता हूँ मैं, इधर का निपटा लेता हूँ पहले। 11, लगता है इधर का डायमेंशन कुछ अलग है बट हमें वो डालना चाहिए, है ना, नो इशू। मैंने बताया था आपको, मैंने सॉलिड वर्क्स के बुक से लिया है ये, तो थोड़ा बहुत डायमेंशंस तो अलग होंगे ही, नो प्रॉब्लम।
और हम लोगों को डायमीटर वाला ले लेना है। अभी देखते हैं, यहाँ से हम लोगों को ये सिलेंड्रिकल ले लेना है। गलती हो गई, वन सेकेंड, इसको मैं फिर से यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ। सी, अगर ये दिक्कत कर रहा है तो इसको और इन दोनों के बीच में सेलेक्ट कर लेना है, तो आपको टोटल डायमीटर दिखाई देगा। ओके, नाउ यहाँ पर भी हमें लेना है कुछ इस तरह से, एक और ये एक, तो इस तरह से मैंने ले लिया। ठीक, और क्या है भाई, और यहाँ पर भी बारह ही दिया हुआ है। I think in दोनों के बीच में भी ले ही लेते हैं, ये और ये डायमीटर, फिर ये और ये डायमीटर। ओके, यहाँ पर डायमीटर नहीं आया क्यों? मुझे लगता है सिलेंड्रिकल लेना चाहिए था हम लोगों को, मैंने सिलेंड्रिकल नहीं लिया लास्ट टाइम में, लगता है इस वजह से। ठीक है, नो प्रॉब्लम, इसको मैं डिलीट कर देता हूँ। फिर ये हिडन कैसे आ गया? Let me do it again. So इस तरह का जो काम है आपको प्रॉपरली करना होगा। आप देख सकते हो ये मेरा पूरा काम हो चुका है। अच्छा, और क्या बाकी रह गया भाई? और बाकी रह गया यहाँ पर ये बारह का है डिस्टेंस टोटल, मैंने यहाँ से पकड़ के इसके सेंटर तक लिया, this is twelve M M. And then what, आप यहाँ से रेडियस या डायमीटर ले सकते हो, मैं डायमीटर ही दिखाऊंगा सी, और यहाँ से आपको ये हॉरिजॉन्टल कर लेना है। सो लुकिंग नाइस। ठीक है, अभी आप अगर इसको बाहर से दिखाना चाहते हैं डबल क्लिक कीजिए, यहाँ पे क्लिक कीजिए और इसको आउट कीजिए एंड then close it. तो I think इसमें इतना ही काफ़ी है। एक और चीज़ यहाँ पर बच गया है जिसमें लिखा हुआ है M sixteen into two R H मतलब right hand side, T H D मतलब थ्रेड। ठीक है, तो ये सब भी हमें दिखाना पड़ेगा। तो उसके लिए हम क्या करते हैं, ज़रा गौर से देखो। आप चाहो तो इसका इस्तेमाल कर सकते हो, नोट का इस्तेमाल कर सकते हो। और नोट में जाने के बाद ये देखिए मेरा सेलेक्ट टर्मिनेशन ऑप्शन, मतलब यहाँ से आपको एरो लेना है, ये आप यहाँ पे जा सकते हो और इधर आपको जो मन करे टाइप कर सकते हो। ठीक है, तो यहाँ पर आपको सेलेक्ट ऑल कर लेना है और एम कैपिटल में लिखना है एम डैश सिक्सटीन, उसके बाद इंटू टू, इंटू की जगह पर आप एक्स का इस्तेमाल कर सकते हो, है ना, और R H R dot H मतलब राइट हैंड, ठीक है, और स्पेस करके टी एच डी थ्रेड, ठीक है। तो इस तरह का मैंने यहाँ पे टाइप कर दिया। अच्छा, बाकी के सारे चीज़ें जो हैं वो कैलिब्री में है और बोल्ड हैं, तो मैं इन सबको सेलेक्ट करके बोल्ड कर लेता हूँ। बोल्ड तो आ गया, but we need Calibri font, तो यहाँ से आपको जाना होगा। और ये आप बोलेंगे सर कैलिब्री ही क्यों, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है, मेरी पसंद है बस, बाकी आपकी जो पसंद है वो लीजिए आप। <laughs> तो ये डीप दिखता है, ज़रा सा डार्क दिखता है, तो मेरा एक्सपीरियंस ये कहता है कि बाबा आप इसका इस्तेमाल करेंगे तो काफ़ी अच्छा लुक आएगा। आप इसको भी सेव कर लीजिए, कंट्रोल एस प्रेस करके कर दीजिए तो हमारा काम ज़रा परफेक्ट हो जाएगा, ठीक है। कभी कुछ गड़बड़ हो गया, एरर वगैरह हो गया तो फिर से बनाना पड़ेगा फिर, तो इसलिए सेव करते जाइए अपने काम को, ठीक है। तो I think ये हमारे लिए काफ़ी हो चुका है। अब हम बात करेंगे इसकी। यहाँ पर भी ये काफ़ी लंबा है तो हमें इतना लंबा रखने की कोई ज़रूरत नहीं है, तो लेट्स कट आउट, ठीक है। यहाँ से हम व्यू ब्रेक का इस्तेमाल करेंगे। इस व्यू को पहले सेलेक्ट किया और यहाँ से पकड़ा मैंने और यहाँ तक कट कर दिया, ठीक है। एंड then यहाँ पर सिक्स का gap and say okay to it. Now this is also good, just double click here. यहाँ पे मैं गैप वन एम एम का ले लेता हूँ एंड then ओके। और सी ये हमारे लिए काफ़ी अच्छा हो चुका है, I think uh, बहुत ही अच्छा हो गया है। तो चलिए फिर इसमें हम डायमेंशंस वगैरह डाल देते हैं ज़रा। बाद में मैं क्या चाहता हूँ, इसको पकड़ के इधर ले लेता हूँ तो अच्छा हो जाएगा, और इसको इसके नीचे कर देते हैं, ठीक है ना। <laughs> अच्छा हो जाएगा। चलिए फिर मैं इसको सही जगह पर रख देता हूँ, ये हमारे लिए काफ़ी अच्छा हो जाएगा। Okay, now see, yes looking nice. देखते हैं कितना होता है कितना नहीं, उम्मीद तो है हो जाएगा आराम से। इतना हमारे लिए काफ़ी है। थोड़ा मैं इसको सरका देता हूँ, काफ़ी है। यस, और इसको ज़रा मैं साइड में ले लेता हूँ, ठीक ठाक। ओके, चलिए जो भी है, अभी हम इसमें डायमेंशन डालेंगे। So let's have a look. इसमें हमें कुछ भी नहीं करना, सिंपल है भाई। ये टोटल 104 ले लेनी है, तो हमें क्या करना होगा, सॉरी यहाँ से ले लेता हूँ, इसको पकड़ा मैंने और यहाँ से डायरेक्ट यहाँ तक जो भी डायमेंशन दिखाना है ये आप दिखा सकते हो, क्योंकि ब्रोकन किया गया है बीच में तो ये जोक साइन आएगा ही आएगा, ठीक है। इसमें हम कुछ नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो ये हमारे लिए काफ़ी अच्छी बात है। और लेट्स हैव अ लुक, यहाँ से पकड़ के इधर जाइए और इधर क्लिक कीजिए, it is ten, so let's place नाउ what, इस जगह से इस जगह तक आपको लेना है, देन यहाँ से आपको ऐसे कर देना है, क्योंकि ये ब्रोकन है इसलिए ऐसा कुछ आया। और यहाँ से पकड़ के आपको इधर क्लिक करके इस लाइन को भी सेलेक्ट कर लेना है। Now you can see like this and this is the way हमारा काम हो चुका। अभी सिक्स और फोर का है तो आप ले सकते हो। यहाँ पर सिलेंडर, इसको सेलेक्ट और इसको select, this is six and this is your four M M. So मैं आपको कहूँगा कि छोटा वाला डायमेंशन आपको अंदर रखना है, बड़ा वाला बाहर रखना है। हाँ, आपको अगर ऐसे करना है तो ऐसे भी कर सकते हो, नो प्रॉब्लम। डिपेंड करता है सिचुएशन कैसा है, ठीक है ना। अगर जगह काफ़ी है तो आप कोई प्रॉब्लम नहीं, आप किधर भी रख सकते हो, लाइक दिस। सो ये साइन दिखाता है आपको बाबा इसको हमने बीच में से तोड़ा है, ठीक है। I think ये भी हमारा परफेक्ट हो चुका है, ठीक है। ओके, नाउ मैं इसको पकड़ के ज़रा इधर कर देता हूँ और भैया इसको पकड़ के हमने इधर कर दिया, ठीक है। अब यहाँ पर हो सके तो हम आइसोमेट्रिक व्यू दिखा सकते हैं पूरे assembly का, ठीक है। चलिए, नो इशू। अब हम इसकी बात कर लेते हैं, इसमें कौन-कौन से डायमेंशंस डाले गए हैं, इसको ले लेते हैं पहले, उसके बाद इसको लेंगे हम, ठीक है। चलिए फिर नो इशू। यहाँ पे भी आप चाहो तो ब्रेक कर सकते हो, बट, uh, हमें उसकी ज़रूरत नहीं दिख रही है, लेकिन करना है तो आप कर सकते हैं, नो प्रॉब्लम। दिखाता हूँ मैं कैसे करना है। ये ले लिया मैंने, इसके जगह पर मैं ये लेता हूँ, ये जनरल वाला है। पहले तो व्यू सेलेक्ट करूँगा और मैं यहाँ से पकड़ा और यहाँ तक मैंने काट दिया, जगह बचेगा उसमें क्या प्रॉब्लम है, ठीक है। इस तरह से मैंने काट दिया, no problem and that's okay, ठीक है। अब हम डायमेंशंस डालेंगे, तो डायमेंशंस में आपको ये सिंपल वाला ले लेना है, यहाँ से यहाँ तक कितना गया एक सौ चौवालीस, वन फोर्टी फोर, और यहाँ से हम लोगों को यहाँ तक जाना है थर्टी सिक्स, ओके। नाउ यहाँ से पकड़ के यहाँ तक ले लेना है इसके बराबर सेवेंटी, क्योंकि ये टूटा हुआ है इसलिए यहाँ पर जोक का साइन आ चुका है। नाउ लाइक दिस, और आप चाहें तो यहाँ से यहाँ तक भी आप ले सकते हो। This is not diameter actually, ठीक है, ये सिलेंड्रिकल नहीं है। अच्छा, यहाँ पर हम लोगों को एक होल कॉल आउट दिखाना होगा, तो इधर जाता हूँ मैं, यहाँ से होल कॉल आउट लेता हूँ और इसको सेलेक्ट कर लिया, so that we can see it properly, like this. मैं यहाँ पर इसको प्लेस कर देता हूँ। बाद में हम ज़रा इसको नीचे की तरफ लेंगे और इसको थोड़ा ऊपर की तरफ यहाँ पर मैं प्लेस कर देता हूँ। So you can see the exactly यहाँ पर थ्रू आया हुआ है, काउंटर सिंक लिया गया है, डायमीटर नाइन का है और इसका जो एंगल है वो नाइन्टी का है, तो इससे सब कुछ क्लियर हो जाता है हमारा, ठीक है।
हम्म, अब कुछ नहीं करना, यहाँ पर हमें बस दो डायमेंशंस दिखा देने हैं, बाकी और कुछ नहीं है। इसका जो है ये हमें कुछ ऐसा ले लेना है एंड then what, और एंगल चाहिए हम लोगों को, सो दैट्स वन सेकेंड, यहाँ से हम लोगों को एंगल लेना होगा। तो ये 45 डिग्री आ रहा है, दैट्स ओके, नो प्रॉब्लम। नहीं तो आप क्या कर सकते हो, सेकंड वाला जो पोजीशन है वो मैं इसको ले सकता हूँ, तो 90 डिग्री का आ गया, एक साइड तो 45 हो जाएगा। काफ़ी है, काफ़ी है, काफ़ी है, ये हमारा काम हो चुका, दैट्स ऑल। अब हम बात करेंगे ये जो फाइनल ऑब्जेक्ट है उसके बारे में, ठीक। चलिए फिर इसकी शुरुआत कर लेते हैं। बिल्कुल सिंपल है। तो इस साइड से हम शुरुआत करेंगे, 8 16 8 लिया गया है। मैं एक एक करके क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि एक बार मैं दिखा देना चाहता हूँ कैसे आप प्रॉपरली करने वाले हो सारा चीज़, ठीक है। बाकी का बाद में तो आप कर ही लोगे। एक बार फिर से मैं ले लेता हूँ यार, ये जो है यहाँ से पकड़ के यहाँ तक लीजिए 8, और फिर यहाँ से पकड़ के यहाँ तक 16, और फिर यहाँ से पकड़ के यहाँ तक जो है वो 8 का है। ओके, नाउ सी अगला स्टेप क्या है जी, यहाँ से हमें 20, मतलब इस जगह से सेंटर तक हमें 20 का ले लेना है। ओके, और अगला स्टेप क्या करना है, 10 और 22 लेना है यहाँ से, ये ले लेता हूँ मैं। और फिर टोटल जो है हमारा 22 का है। ओके, और हमारा ये जो है वो 36 का है टोटल। आप यहाँ से पकड़ के ये 36 को ले सकते हैं, आप चाहो तो ये भी हमारा इसके बराबर 9 का ले लीजिए। और क्या बाकी है इसमें, बात रही इसकी होल की, तो हम बताएंगे उसको क्या करना है, सो दिखाते हैं आपको क्या करना है। सो इतना तो हो चुका है हमारा। अब इधर की हम बात कर लेते हैं, what ever it is 16, क्योंकि मैंने बुक से लिया था इसलिए डायमेंशन में वेरिएशंस आएगा, सो टेंशन मत लीजिए ज़रा। अब जो भी हाइट वगैरह लेना है आप यहाँ से इधर, इधर की तरफ दिखा सकते हो, नो प्रॉब्लम, इधर भी दिखा सकते हैं, ठीक ठाक। और उसके बाद यहाँ से रेडियस वगैरह भी दिया गया है, so we can see here. यहाँ से मैं ले लेता हूँ रेडियस, रुकिए ज़रा, यहाँ से ये मेरा ऐसा कुछ आ जाएगा। So looking nice, very nice. अच्छा, यहाँ से भी हमें रेडियस लेना है तो ले सकते हैं कुछ इस तरह से। डायमीटर चाहिए तो हम डायमीटर भी ले सकते हैं कुछ इस तरह से, कुछ ऐसा भी ले सकते हैं, ठीक है। अगर होल चाहिए तो होल भी ले सकते हो, होल कॉल आउट वगैरह लेना है तो यहाँ पे जाइए और मैं इसको पकड़ लेता हूँ। You can see here, ये कुछ आ गया ऐसा, तो हम ऐसे भी ले सकते हैं। और इसमें कुछ मुझे दिखाई तो नहीं दे रहा है, ठीक है। अच्छा, ये जो है हमारा, ये काफ़ी ज़रूरी है, तो मैं यहाँ इसको ऑफ करता हूँ और इसको लिया मैंने। अब ज़रा गौर से देखिएगा तो यहाँ पर जो है ना, ये पूरा डिटेल जो है होल लिया गया है, तो हमको यहाँ पे होल कॉल आउट लेना ही होगा। So that's okay, I think मैं यहाँ पर इसको प्लेस प्रेस कर देता हूँ और ये जो 16 है हम इसको पकड़ के इधर कर देते हैं, सी। और ये जो है ये आप इधर रख दीजिए, सी, इस तरह से हो सकता है, नहीं तो हम इसको हटा देते हैं और सिंपल सा हम डायमीटर ले लेते हैं। सो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, यहाँ पर जाके आप कुछ ऐसा कर दीजिए, नो इशू, ये काफ़ी है। यहाँ पर हमारे लिए काफ़ी ज़रूरी था ये होल कॉल आउट दिखाना, इसलिए मैंने इसको यहाँ पर प्लेस कर दिया, ठीक है। सो बाकी और कुछ भी नहीं दिख रहा है। एक और चीज़ हमें जो लेना है, यहाँ पर भी होल है तो होल कॉल आउट हमें लेना होगा। जैसा कि आप देख पा रहे हो ये मेरा होल है, तो मैं होल कॉल आउट ले लेता हूँ, सी, और इसको मैं ज़रा साइड में वन सेकेंड इधर मैंने इसको प्लेस कर दिया, ठीक है। ठीक है, तो ये हमारे लिए काफ़ी है। डायमीटर हमारा सिक्स है, डीप हमारा सिक्सटीन है, ये तो पता ही है हमारा वन ट्वेंटी का होता है। तो बस इतना काफ़ी है हमारे लिए इस ड्राइंग के लिए। I think ये आपको समझ में आ गया होगा। चलिए मैं इसको सेव कर लेता हूँ, एक बार चेक कर लीजिए कहाँ कोई प्रॉब्लम है क्या, तो हम उसको ठीक कर सकते हैं। तो जैसा कि आप देख पा रहे हो ये हमने पूरी तरह से परफेक्टली दिखा दिया है, और जो भी छोटी-मोटी चीज़ें हैं उसको मैं बताता जाऊंगा आगे, सो चिंता मत कीजिएगा, ठीक है। हम्म, I think कि इसके लिए हमारे पास इतना ही काम था। अब ये जो जगह बच गया है इसमें हम क्या करेंगे, assembly का पूरा ये दिखा देते हैं, assembly का, ठीक है, assembly दिखा देते हैं। आइसोमेट्रिक व्यू ये ले लिया मैंने, और यहाँ पर ये मेरा आइसोमेट्रिक व्यू। अभी यहाँ से हम लोगों को आइसोमेट्रिक लेना है, तो देख सकते हो ये मेरा टोटल एक आइसोमेट्रिक व्यू आ चुका है। ओके, क्लिक कीजिए।
जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर जो है ये काफ़ी चीज़ें दिख रही हैं फालतू का। तो इसके लिए हमें क्या करना होगा, देखिए यहाँ पर जाता हूं मैं, ये हमारा टोटल assembly है, इसको खोलेंगे। इसको खोलने के बाद जरा सा इधर जाता हूं मैं, दिख रहा है ये assembly के टोटल पार्ट्स है यहाँ पे। तो ये इंटायर पार्ट है। इंटायर पार्ट का मतलब प्लेन, sketch, जो जो लिया है हमने वो सब। इसको सेलेक्ट किया, शिफ्ट प्रेस कीजिए, इसको क्लिक कीजिए, राइट क्लिक कीजिए और यहाँ से आपको रिप्लेस, रेफरेंस सेट और सिर्फ मॉडल पे क्लिक कीजिए। मॉडल पे क्लिक करने के बाद ये क्या है, सिर्फ मॉडल आ गया। अब जरा सा मैं क्या करता हूँ, एक बार अपडेट कर लेता हूँ। कहाँ से अपडेट करेंगे, तो यहाँ पर जाना है, इसको सेलेक्ट कीजिए, राइट क्लिक कीजिए और अपडेट कीजिए। तो जैसे हम अपडेट करेंगे ये फालतू के चीज़ें जो हैं हमारा ऑटोमेटिकली साफ हो जाएगा। देख सकते हो ये पूरा नीट एंड क्लीन हो चुका है। अब ये एक बार अपडेट हो गया तो आप इसको चाहें तो डबल क्लिक कीजिए और यहाँ से शेडिंग फुली शेडेड कर दीजिए, then okay. सी ये हमारे दो शीट हो चुके हैं। कंट्रोल एस प्रेस कर दीजिए, नो इशू, कंट्रोल एस, ठीक है। यहाँ पर जो भी डालना है DigitalCADD Solutions वगैरह डाल दीजिए, या तो बेंच वाइज कंप्लीट assembly आप यहाँ पर डाल सकते हो। ये लिया मैंने, और यहाँ पर जो भी आपको टाइप करना है bench wise drafting, drafting okay. तो जो लगता है आप कीजिए। यहाँ से साइज वगैरह हम कंट्रोल कर सकते हैं, सेवन का ले लेता हूँ एंड सी क्लोज it. जो भी लगता है आप यहाँ पे ले लीजिए और यहाँ से मैंने क्लोज कर दिया एंड कंट्रोल एस कर दीजिए। तो I hope ये जो है पूरा एक एक डिटेल्स का मैंने डायमेंशन अप्लाई कर दिया है, ठीक है। अभी आगे आने वाले सेशंस में हम और भी देखने वाले हैं, क्योंकि पार्ट लिस्ट कैसे दिखाना है, एक्सप्लोडेड व्यू कैसे दिखाना है और यहाँ पर मटेरियल्स का लिस्ट हम कैसे बना सकते हैं, ये सब कैसे आता है, ये सब भी हम आगे आपको बताने वाले हैं। इसीलिए हम सब कुछ सेव करते जा रहे हैं, ठीक है, ताकि जब हमारा फाइनल ड्राफ्टिंग हो तो ये बिल्कुल भी परफेक्ट दिखे। तो I hope ये सारी चीज़ें आपको अच्छे से समझ में आ गई होंगी, ठीक है। एक बार आपको भी बनाना चाहिए, ड्राफ्टिंग कीजिएगा तो काफ़ी फ़ायदा होगा, क्योंकि कंपनी में जो है modeling drafting, modeling drafting का बहुत ज़्यादा काम होता है, तो आपको ये सारी चीज़ें ध्यान में रखनी होंगी, ठीक है। तो एक बार अगर आप कर लेंगे प्रैक्टिस तो आपके लिए काफ़ी अच्छा होगा। अच्छा, यहाँ पर ये डिस्टेंस जो है, ठीक है, कैलकुलेट तो किया जा सकता है, बट अगर चाहें तो यहाँ पर आप दिखा सकते हो। तो एक बार कंफर्म हो लीजिए कौन-कौन सा डायमेंशन दिया है, कौन-कौन सा नहीं दिया है, ये सब आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। इस सेशन में हम बात करने वाले हैं generating exploded view of an assembly के बारे में। और यहाँ पर देखिएगा तो हम बात करेंगे पार्ट लिस्ट कैसे दिखा सकते हैं और पार्ट लिस्ट में आप मटेरियल्स को कैसे शो कर सकते हो। जो भी सारे कंपोनेंट्स में हम लोगों ने मटेरियल अप्लाई किया है वो आप पार्ट लिस्ट में कैसे दिखा सकते हो, ठीक है। ये सारी चीज़ें अभी हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। प्लस ये भी बात करेंगे हम कि इसमें आप लेटर कैसे डाल सकते हो, ये लीडर वगैरह कैसे डाल सकते हो, उसमें नाम वगैरह कैसे डाल सकते हो, ये भी हम देखने वाले हैं इस सेशन में। उसके बाद ये जो दिया गया है नंबरिंग, इसको हम कैसे अप्लाई कर सकते हैं वो भी देखेंगे। और बलूनिंग्स, बलूनिंग्स क्या होता है, ये भी एक तरह का बलूनिंग्स है, बट मैं समझाने के लिए आपको बता देता हूं कि बलूनिंग्स होता क्या है। सी यहाँ पर ये जो दिख रहा है ये सब बलूनिंग होता है, ये आप देख सकते हो, इसको आप बलूनिंग बोलते हो। तो ये हम कैसे दिखाने वाले हैं सब आपको इसी सेशन में पता चल जाएगा, ठीक है। तो दरअसल इस assembly में बलूनिंग्स दिखाया नहीं गया है, पर कोई बात नहीं, हम दिखाएंगे, ठीक है। तो सबसे पहला काम तो ये है कि आप एक्सप्लोडेड व्यू कैसे जनरेट करते हो और क्रिएट करते हो। सो चलिए बताते हैं आपको। सिंपल है, पहले तो मैं इस assembly को ओपन कर लेंगे, है ना, हम लोग इसको ओपन कर लिए हैं। और ओपन करने के बाद एक और चीज़ कर लीजिएगा, या तो अगर ओपन नहीं है तो मैं फिर से बता देता हूँ कैसे ओपन करना है। यहाँ फाइल में जाइए, ओपन में जाइए और जहाँ पर आपका ये फोल्डर है वहाँ पे जाके इसको डबल क्लिक कीजिए, ओपन हो जाएगा। या ओपन है पहले से तो रीओपन होने के लिए पूछेगा, तो आप रीओपन कर लीजिएगा। यहाँ से आपको ये पर्सपेक्टिव ऑफ कर देना है और इधर से जाके आइसोमेट्रिक ले लेना है। दरअसल ये हमारा खुल तो खुल गया है, नो प्रॉब्लम, बट हम एक्सप्लोडेड व्यू क्रिएट करने वाले हैं इसके लिए, ठीक है। तो एक चीज़ मैं करता हूँ, यहाँ पे मैं ज़रा इसको ओपन कर लेता हूँ। यहाँ पर बैक, बॉटम, फ्रंट, आइसोमेट्रिक ये सारी चीज़ें दी गई हैं। एक और व्यू क्रिएट करेंगे जिसका नाम होगा माई आइसोमेट्रिक व्यू या बेंच वाइज एक्सप्लोडेड व्यू, ठीक है। तो यहाँ पर आप राइट क्लिक कीजिए और ये रहेगा मेरा ऐड व्यू, क्लिक कीजिए। सी यहाँ पर ट्राइमेट्रिक हैशटैग वन आ रहा है, डोंट वरी, मैं यहाँ पर बेंच वाइज कर देता हूँ, bench sorry bench wise exploded view, exploded view, ठीक है। याद रखने के लिए मैंने इतना लंबा नाम दिया है। इंटर करेंगे और यहाँ पे राइट क्लिक करके इसको सेव कर लीजिए, काफी इंपॉर्टेंट है। अब हम क्या करने वाले हैं, एक्सप्लोडेड करने वाले हैं इस टोटल assembly का। तो देखिए बिल्कुल आराम से करेंगे। यहाँ एप्लीकेशन में चले जाइए, सॉरी assembly में, और ये मेरा रहेगा एक्सप्लोडेड व्यू, मैंने बताया हुआ है न्यू एक्सप्लोजन, एक्सप्लोजन वन, ओके।
अब यहाँ पे फिर से जाना है और एडिट एक्सप्लोजन करना है। अब जरा ध्यान से देखिए क्या क्या करना होगा, सो जरा डिटेल में देखना है हम लोगों को। सबसे पहले मैं इसको और इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ, मूव, ये हमारा कुछ ऐसा हो गया, ठीक है। अगला स्टेप क्या होगा, फिर मैं इसमें चला जाता हूँ, शिफ्ट प्रेस करके इसको डी सेलेक्ट कर लेना है, सॉरी इसको डी सेलेक्ट करूँगा, फिर हम यहाँ से इसको मूव कर लेते हैं, यस ओके। ये हमारा फर्स्ट स्टेप हो गया, ठीक है। आ, या तो यहाँ से भी हम पहले ले सकते थे, कोई दिक्कत नहीं है। आप फिर से इसमें चले जाइए, शिफ्ट प्रेस करके डी सेलेक्ट कीजिए, नो इशू। अगला स्टेप है, इसको पकड़ेंगे, मूव में जाएंगे और इसको ऊपर लीजिए आप पहले, ये हो गया हमारा इतना ऊपर, अप्लाई, फिर यहाँ पे सेलेक्ट में जाके शिफ्ट प्रेस करके इसको डी सेलेक्ट कर दो। नेक्स्ट स्टेप क्या मैं करने वाला हूँ, सो जरा गौर से देखो, इसको भी, इसको भी, इसको भी और इसको भी, सबको सेलेक्ट करके यहाँ से मैं मूव कर लेता हूँ। सी, ये मैंने टोटल ऐसा कुछ ले लिया है, समझ में आई बात। अप्लाई, फिर हम यहाँ पर जाएंगे, शिफ्ट प्रेस करके इन सब को डी सेलेक्ट करेंगे, ओके। अब हम इसको सेलेक्ट करेंगे, मूव एंड then what, आप इसको ऊपर की तरफ ले लीजिए और लेना है ले लीजिए एंड then okay कर दीजिए। फिर मैं यहाँ पर जाता हूँ, इसको भी सेलेक्ट कर लेते हैं ज़रा, सॉरी डी सेलेक्ट कर लेते हैं और हम इसको थोड़ा ऊपर करना चाहते हैं कुछ इस तरह से, then apply कर दीजिए। यहाँ पर जाएंगे, शिफ्ट, ये हो गया हमारा, and this is the way. ये हमारा काम एक साइड का तो हो चुका है। अब हम नीचे की तरफ जाते हैं, नो इश्यू। देखिए क्या क्या करना है, सो इसको, इसको, इन सबको सेलेक्ट कर लेते हैं, ये रहा ये रहा, अगेन ये और ये सबको, और ये भी ले लेता हूँ मैं, clamping screw, see sorry clamping plate है एक्चुअली, मूव करेंगे नीचे की तरफ ले लेते हैं पहले तो, सी इतना कुछ हो गया। नेक्स्ट स्टेप क्या होगा, सो जरा गौर से देखिएगा। अब मैं यहां पर जाता हूं और इस प्लेट को शिफ्ट प्रेस करके डीसेलेक्ट कर लेना है। फिर यहां पर जाएंगे, जो स्क्रूज वगैरह बच गया है उसको हम बाहर की तरफ कर लेते हैं लाइक this, ठीक है। और थोड़ा नीचे लेना है ले लीजिए, नो प्रॉब्लम। फिर हम यहाँ पर जाते हैं और इसको और इसको दोनों को डीसेलेक्ट कर लेते हैं, छोटे वाले को थोड़ा और नीचे कर देते हैं, then that's it. ये देखिए हमारा एक्सप्लोडेड व्यू क्रिएट हो चुका है। आई बात समझ में? एंड बटन प्रेस करेंगे, ये देख लीजिए हमारा परफेक्ट आ गया है। अच्छा, अगर ये दोनों नहीं दिख रहा है हम लोगों को, तो हम लोगों को अगेन यहाँ पर क्या करना होगा, एक्सप्लोजन वन में जाना है, एडिट में जाना होगा। अगेन हम इसको और इसको पकड़ के मूव लेते हैं और थोड़ा सा इस डायरेक्शन में हम मूव कर देते हैं ताकि आराम से दिखाई दे हम लोगों को, बाकी और कोई इश्यू नहीं इसमें, ठीक है। ओके ना, ये तो हमारा काम हो गया सर जी। ओके, अब अगला स्टेप आप इसको सेव कर लीजिए, ठीक है। अब इतना होने के बाद देख लीजिए हमें क्या करना है। सो हमें यहाँ पर जाना है एप्लीकेशन में और ड्राफ्टिंग में चले जाना है। अब ड्राफ्टिंग में जाने के बाद ये देख लीजिए हमारे पास ये शीट आ चुका है पूरा। आपको जो जो फीड करना है आप कर सकते हो, ठीक है, नहीं तो आप दूसरा लेना चाहते हो तो ले सकते हो फिर से। जैसे कि यहाँ पर है, आप यहाँ पर जाइए assembly में, सॉरी एप्लीकेशन में और ड्राफ्टिंग में, यहाँ से भी जा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आपको जो जो फीड करना है यहाँ पर फीड कर दीजिए, ये मैं बार बार आपको नहीं बताऊंगा। अब यहाँ आपको बेस व्यू लेना है, ले सकते हो, और यहाँ से हमको क्या करना है, बेंच वाइज एक्सप्लोडेड व्यू ले लेना है। देख लीजिए हमारा काम हो चुका है, बिल्कुल परफेक्ट आ रहा है। तो आप इसको सही तरह से अरेंज कर लीजिए, थोड़ा बड़ा हो रहा है तो आप छोटा कीजिए, नहीं तो मुझे तो परफेक्ट दिख रहा है ये पूरी तरह से, तो ठीक है, बड़ा रहेगा तो नीट एंड क्लीन दिखेगा। ओके, मैं यहाँ पर इसको प्लेस कर देता हूँ। ये देख लीजिए ये हमारा आ चुका है। अगर आप चाहें तो इस पर डबल क्लिक करके शेडिंग में जाके फुली शेडेड कर दो। सी, ये हमारा परफेक्ट हो गया है, सारे चीजें हमारे नीट एंड क्लीन दिख रहे हैं। ओके, अब आपको यहां पर दिख रहा होगा ये बाउंड्री है, तो अगर आपको बाउंड्री रखना है तो ज़रूर रखिए, नो प्रॉब्लम। नहीं रखना है तो यहाँ पर मेन्यू, प्रेफरेंसेस, ड्राफ्टिंग, और यहाँ से आपको जाना है व्यू, वर्क फ्लो, और इसको ऑफ कर देना है, ठीक है। ये गायब हो गया। अब इसके बाद हमें और क्या करना है सो देख लीजिए, यहाँ पर हमें पार्ट लिस्ट दिखानी है। ये आप देख सकते हैं इसमें पूरा पार्ट लिस्ट दिखाया गया है, तो हमें पार्ट लिस्ट लेना है। अभी कैसे करेंगे चलिए देखते हैं। कुछ नहीं करना है, होम में ही है यहाँ पे हम लोग, और यहाँ पर देख लीजिए पार्ट लिस्ट है, इसको क्लिक कीजिए, ऑटोमेटिकली सारे पार्ट के लिस्ट यहाँ पर आ चुके हैं। आपकी मर्जी, यहाँ पर आप प्लेस कर दीजिए। जैसा कि आप देख पा रहे हो कि मैंने पार्ट में नंबर भी डाला था one two three four five six, तो इसलिए यहाँ पर भी आपको दिख रहा है, ठीक है। अगर मैं नंबर के साथ में नहीं डालता तो सिर्फ नेम आता है यहाँ पे। अब इसमें कुछ चीज़ें हमें जाननी होगी, जैसे कि ये काफ़ी लंबा हो रहा है तो मैं थोड़ा इसका स्पेस बढ़ा सकता हूँ कुछ इस तरह से। यहाँ से हमारे हाथ में है सब कुछ, और इसको भी हम थोड़ा कम कर देते हैं और इसको भी आप थोड़ा कम कर सकते हैं। ये देखिए क्यू टी वाई मतलब क्वांटिटी होता है। अब दो तीन चीजें हम जान लेते हैं। जैसे यहाँ पर आप देख रहे हो तो नीचे से ऊपर की तरफ गया हुआ है, ठीक है, नीचे से ऊपर की तरफ गया हुआ है और यहाँ पर भी आपको नीचे से ऊपर गया हुआ दिख रहा है। लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि ऊपर से नीचे आना चाहिए, है ना, ये जो है हमारा टाइटल वगैरह ये ऊपर होना चाहिए, तो हम चेंज कर सकते हैं, नो प्रॉब्लम। यहाँ पर जाके आपको क्लिक करना है, ये पूरा सिलेक्ट हो जाएगा और यहाँ पर राइट क्लिक करके आप सेटिंग में जा सकते हो, नहीं तो अभी आया था सेटिंग, जैसे कि मैंने यहाँ पर क्लिक किया तो ये देखो सेटिंग आ गया, सेल सेटिंग क्लिक करेंगे। अब देखिए यहाँ पर कॉमन है, कॉमन में जाने के बाद यहाँ पर जाके आप चेंज कर सकते हो। देखो टेक्स्ट, टेक्स्ट अलाइनमेंट है, यहाँ पर आप मिडिल सेंटर रखना है रख सकते हैं, या फिर टॉप लेफ्ट रखना है तो रख सकते हैं। सी यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें, टॉप सेंटर रखना है तो रख सकते हैं और मिडिल सेंटर रखना है तो भी रख सकते हैं। मैं आपको टॉप लेफ्ट रखने के लिए बोलता हूँ, ये काफ़ी ठीक ठाक है। कॉमन में जाते हैं तो कॉमन में देखिए यहाँ टॉप लेफ्ट वन सेकेंड, एक और चीज़ है यहाँ पे। अच्छा ये तो कॉमन सेल का हो गया है, यहाँ से हम लोग तो टेक्स्ट का अलाइनमेंट सेट कर सकते हैं, बट मैं क्या चाहता हूँ ये जो ऊपर वाला नीचे से ऊपर गया है ना, ये ऊपर से नीचे आ जाए तो भी हम कर सकते हैं। सेलेक्ट कीजिए, राइट क्लिक कीजिए और यहाँ सेटिंग है हमारा, यहाँ से देख लीजिए सेक्शन आएगा और इधर आपको मिल जाता है एबव। तो इसमें क्या हो गया, पहले जो है बड़ा नंबर रहेगा मतलब है ना, और यहाँ से आप छोटे दस नौ आठ इस तरह से आपका पार्ट लिस्ट नंबर्स आएगा, सीरियल नंबर आएगा। और अगर मैं पार्ट लिस्ट में चला जाता हूं तो यहां से देखिए डाउन की तरफ, ये देखो वन टू थ्री फोर फाइव, यहां से भी जाओ, कॉमन में जाते हो बिलो, ये टाइटल ब्लॉक हमारा नीचे आ जाएगा, एबव टाइटल ब्लॉक ऊपर आ गया। फिर आप पार्ट लिस्ट में चले जाओ, यहाँ से अप मतलब ज़्यादा नंबर पहले रहेगा, मतलब डिसेंडिंग ऑर्डर में आएगा ये। Then यहाँ से डाउन ले लो, असेंडिंग ऑर्डर में आएगा। सो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप क्या चाहते हो। समझ में आ रही बात? अच्छा ये तो परफेक्ट आ चुका है सर जी, बट अभी जो है एक प्रॉब्लम है कि इसमें पार्ट लिस्ट वाला कॉलम नहीं आया हुआ है, ठीक है। तो ये सब समझ में आ चुका है ना, तो कैसे हम इसको ऊपर नीचे कर सकते हैं। सी यहाँ से आप कर सकते हो, पार्ट लिस्ट में भी जाएंगे तो यहाँ से आप टॉप डाउन कर सकते हो। कुछ नहीं करना है, इसको सेलेक्ट करना है, राइट क्लिक करना है, सेटिंग में चले जाना है, तो ये डायलॉग बॉक्स आपका आ जाएगा, ठीक है। और अगर सेल की सेटिंग करनी है, टेक्स्ट की सेटिंग करनी है, तो यहां पर क्लिक करके इधर चले जाओ सेल सेटिंग में, ठीक है। वो टेबल सेटिंग है, ये सेल सेटिंग है, तो दोनों सेटिंग आपको मिल जाते हैं।
अब मेरे लिए एक प्रॉब्लम ये है कि बाबा यहाँ पर एक और कॉलम हमें ऐड करनी है जिसमें हम लोग क्या करने वाले हैं, ये पार्ट लिस्ट दिखाने वाले हैं, सॉरी मटेरियल, कौन कौन से मटेरियल हैं वो सब हमें दिखाना है। आई ना बात समझ में? तो चलिए फिर इसकी शुरुआत हम लोग करेंगे। कैसे? बिल्कुल सिंपल है, यहाँ पर जाके कोने में आपको क्लिक कर देना है, इधर ये पूरा कॉलम सेलेक्ट हो गया, राइट क्लिक कीजिए और ये मेरा इंसर्ट है। Column to the left side, आपको किस साइड इंसर्ट करना है, लेफ्ट में कि राइट में? तो मेरा राइट साइड में इंसर्ट करना होगा। तो कॉलम एक देखो ये आ गया हमारा, स्किप कर देते हैं। सी ये हमारा हो चुका है। मैं ज़रा इसको और कॉलप्स कर देता हूँ और इसको थोड़ा एक्सपेंड कर लेता हूँ। अब हम क्या चाहते हैं बाबा कि यहाँ पर ये जो मटेरियल है, जितने पार्ट्स हैं उसमें कौन-कौन से मटेरियल अप्लाई किया गया है वो यहाँ पर दिखना चाहिए। तो इसके लिए कंडीशन ये है कि आपने जब पार्ट बनाया है तो उसमें मटेरियल आपको अप्लाई करना पड़ेगा। जब आप पार्ट बनाते हो ना तभी अप्लाई करना पड़ेगा और उसको सेव करना पड़ेगा। नहीं तो दूसरा ये है कि आप कंट्रोल प्लस एम प्रेस कीजिए, ये देखिए assembly में हम लोग आ चुके हैं। अब यहां से हम लोगों को एक एक करके सारे पार्ट में क्या करना होगा, मटेरियल अप्लाई करना होगा। ये तो मैंने खोल लिया। अब मैं assembly नेविगेशन में जाता हूं। सी अभी मुझे एक एक पार्ट में जो है मटेरियल अप्लाई करना होगा, तभी वो यहां पर दिखेगा पार्ट लिस्ट में, नहीं तो नहीं दिखने वाला है, यहां पर नहीं दिखने वाला। जब तक आप मटेरियल अप्लाई नहीं करेंगे तब तक कैसे दिखेगा, नहीं पॉसिबल है ना। तो हम लोगों को इसमें जाके क्या-क्या करना है सो जरा गौर से देखो। अभी मैं मटेरियल अप्लाई करना चाहता हूं, कैसे करूंगा देखिए। मेन्यू में गया, टूल्स, मटेरियल, असाइन मटेरियल ले लीजिए। अब मटेरियल असाइन करना है तो आपको पार्ट को सेलेक्ट करना पड़ेगा। ये देखिए सेलेक्ट हो रहा है क्या? बिल्कुल नहीं हो रहा है। क्यों नहीं हो रहा है? क्योंकि हम assembly में हैं। प्रैक्टिकली जरा सोचिए कि जब हमारे पास कोई भी पार्ट होगा, आप सपोज एक गाड़ी को असेंबल कर रहे हो तो जो पार्ट बना होगा पहले से ही आपके पास होगा ना, कौन सा मटेरियल वगैरह जो होगा सो पहले से ही बना होगा ना, या assembly करते समय आप उसमें मटेरियल अप्लाई करते हो? बिल्कुल नहीं, पहले से मटेरियल होता है then वो पार्ट बनता है। तो इसी कंसेप्ट के आधार पर आप जरा सोचिए कि जब आप assembly करोगे तो हमारे पास पहले से पार्ट अवेलेबल होगा। तो आपको ये बात ध्यान रखनी है कि जब आप पार्ट मॉडल कर रहे हो उसी समय आपको मटेरियल अप्लाई करके सेव करना चाहिए, तभी यहाँ पर आपको आसानी से मिलेगा। और नहीं तो किसी तरह से अगर छूट जाए तो आपको यहाँ पर क्या करना होगा, मेक वर्क पार्ट करना पड़ेगा। अभी आप assembly में सेलेक्ट करना चाहोगे तो that is not possible to select any part from the assembly mode, ठीक है।
तो अब इसके लिए हमें क्या करना चाहिए वो देखिए, इसको तो आप क्लोज कर लो पहले, मैं एक एक करके यहाँ से करता हूँ। यहाँ पर जाइए, राइट क्लिक करके मेक वर्क पार्ट कीजिए। अब हम देख सकते हैं कि मेरा जो बॉडी है मेन पार्ट वो एक्टिव दिख रहा है, बाकी का सब फेंट हो गया। तो यहाँ पे आपको जाना है again tools, materials, assign material. अब यहाँ पर मैं रेंडमली ले लेता हूँ, जैसे कि यहाँ पर देख रहे हो वाइस बॉडी कास्ट आयरन है, तो आप यहाँ से ढूंढिए। पहले तो आप इसको सेलेक्ट कीजिए और कास्ट आयरन किधर है आपको ढूंढना पड़ेगा फिर, ठीक है। सी कास्ट आयरन यहाँ पर दिख रहा है, जो भी ग्रेड है आप ले सकते हो। यहाँ से देख लीजिए, मैं यहाँ पर जी फोर्टी का ले लेता हूँ, कास्ट आयरन जी सिक्सटी भी है, कास्ट आयरन जी ट्वेंटी फाइव भी है, तो जो भी रहे आप ले लीजिए। बाद में मैं बताऊंगा कि अगर स्टैंडर्ड मटेरियल नहीं लेना है तो आप खुद का कैसे आप डाल सकते हो वो भी बताऊंगा, don't worry. तो फिलहाल तो मैं यहाँ पर जी सिक्सटी ले लेता हूँ और यहाँ से क्या करता हूँ, अप्लाई कर देता हूँ, कैंसिल कर दिया। Then यहाँ से आपको सेव कर लेना है, अच्छा रहेगा। फिर आप वाइस जॉ में जाइए, right click make work part कीजिए। अब बाकी के सब फेंट हो गया और इसी तरह से हम लोगों को एक एक करके सारे पार्ट्स में अप्लाई करना होगा, ठीक। वन सेकेंड, यहाँ से आपको मटेरियल जाना है, असाइन मटेरियल, इसको सेलेक्ट करता हूँ। इसमें कौन सा मटेरियल है भाई, वाइस जॉ के बाद हमारा ये कौन सा पार्ट है हमारा, ये वाला है, ओके। Then नौवां नंबर का पार्ट है, ये सातवां नंबर का वाइस जो है, इसमें भी कास्ट आयरन है, तो आप इसमें भी कास्ट आयरन ले लीजिए, वही लेना है तो ले लीजिए, ओके, सेव कर लेते हैं। उसके बाद जॉ स्क्रू लिया गया है, राइट क्लिक करके make work part, menu, tools, materials, assign materials, screw bar carbon steel लिया गया है, तो आप कार्बन स्टील ढूंढिए जरा सा, स्टील किधर है भाई, एस में आ जाइए, पी क्यू आर एस। तो यहां से ये देखिए हमारे पास स्टील तो दिख रहा है बट कार्बन स्टील नहीं दिख रहा है, तो फिलहाल मैं स्टील ही ले लेता हूं, नो प्रॉब्लम। और आपको खुद का कैसे डालना है वो भी मैं बताऊंगा। स्टील ले लिया, इस पार्ट को सेलेक्ट करता हूं, then okay कर देता हूं, यहां से सेव कर लेते हैं। Then Oval फ्लिस्टर ले लेता हूं, यहां से मेक वर्क पार्ट, फिर यहां आपको tools, then materials, then assign materials, oval flister में एम एस माइल्ड स्टील लिया गया है, तो इसको हम सेलेक्ट करेंगे और एम एस डाल देते हैं। एम एस यहाँ पर है क्या, जो भी है आप मैग्नीशियम वगैरह ले लेते हैं फिलहाल के लिए, बाद में बताता हूँ कैसे करना है। तो इसको सेव कर लेता हूँ मैं। फिर स्क्रू बार यहाँ से make work part, again assign materials, और उसके बाद हम लोगों को क्या करना है, चलो जो भी लेना है हम ले सकते हैं यहाँ से। ब्रास ब्रॉन्ज अभी मैं फ़िलहाल के लिए अप्लाई कर दे रहा हूँ, बाकी आप देख देख के कर लेना। इसको भी सेव कर लेते हैं। Then bar globes right click करके मेक वर्क पार्ट, और यहाँ से अगेन हम सेम प्रोसेस आपको फॉलो करते जाना है, इसमें कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। कार्बन गैस तो नहीं ले सकते ना, लिक्विड है, हीलियम गैस है, आयरन मेलिएबल, ठीक है, आयरन 60 ले लेते हैं एंड then save it. उसके बाद यहाँ क्लैंपिंग प्लेट ये लेता हूँ, और अगेन उसी तरीके से आपको मटेरियल, सबसे अच्छा तरीका ये रहेगा कि जब आप बनाते हो, ठीक है, उसी टाइम पे हम लोगों को मटेरियल अप्लाई कर लेना चाहिए, ठीक है। Right click make work part, यहाँ से अगेन हम ले लेते हैं। जितना ज़्यादा पार्ट रहेगा उतना जो है आपको अप्लाई करना होगा। हाँ, एक और आसान हो सकता है कि बाबा अगर आपने पार्ट बनाते समय ही आपने मटेरियल अप्लाई कर लिया है तो इस समय आपको बनाने, अप्लाई करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। <laughs> ठीक ना। तो चलिए स्टील सेव कर लेते हैं। देन एक और लास्ट बच गया हमारा, make work part, menu, tools, materials, किधर गया मटेरियल्स, असाइन मटेरियल्स, और इसको हम सेलेक्ट कर लेते हैं। इसमें मैं ज़्यादा कुछ नहीं लेता, मैं यहाँ से ब्रास और कौन सा ले लूँ, मैं एनसी स्टील ले लेता हूँ, या तो फिर ये वाला ले लेता हूँ। ओके, now save it. सब में मैंने मटेरियल को अप्लाई कर दिया है। अब लास्ट में आपको क्या करना है, यहाँ पर राइट क्लिक करके मेक वर्क पार्ट कर लेना है। तो ये देखिए हम लोग assembly में आ चुके हैं, ठीक है। अब देखते हैं इसको भी एक बार सेव कर लेते हैं। फिर हम गए एप्लीकेशन में और ड्राफ्टिंग में आ जाएंगे। अब जरा गौर से देखो, इस कॉलम में मुझे क्या करना है, मटेरियल को डालना है, ठीक है ना। इस कॉलम में जो जो मटेरियल अभी अभी हमने अप्लाई किया है वो मटेरियल को हमें यहाँ पर दिखाना है। तो क्या करेंगे, बिल्कुल देखो आराम से देखना। यहाँ पर जाके आपको ये देखो साइड में कोने में जाना है, ये देखो हाईलाइट हुआ, क्लिक कीजिए, राइट क्लिक कीजिए, सेटिंग में जाइए।
सेटिंग। और उसके बाद हम लोगों को क्या करना है, सो देखिए ये कॉलम में चले जाएंगे और ज़रा हम इसको थोड़ा बड़ा कर लेते हैं, या तो ये सेल आ गए हम लोग, ये कॉलम में जाना है। कॉलम में जाने के बाद you can see हमारे पास एक बटन है, ये देखो कॉल आउट है, ये देखो 1 2 3 4 5 6 10 तक आ गया। क्वांटिटी लोगे तो इस कॉलम में क्वांटिटी आ जाएगी जो कि पहले से है हमारे पास। अब हमें जनरल रखना है, ये बात याद रखिए, जनरल रखना है। और एट्रीब्यूट नेम में यहाँ पर कुछ भी नहीं है, आपको ऐसे ही रहने देना है। और ये जो कोना दिख रहा है आपको इधर, ये बटन, तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है। अब क्लिक करने के बाद याद रखिए मैंने अभी अभी जो मटेरियल अप्लाई किया है वो एनएक्स में दिया हुआ है पहले से, तो यहां पर आपको इस मटेरियल को सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। अब जो जो मटेरियल है, मैंने एनएक्स वाला मटेरियल को सेलेक्ट किया है, तो इस मटेरियल को सेलेक्ट कीजिए एंड then आपको ओके कर लेना है एंड then यहां से क्लोज कर दीजिए। सी, एक झटके में हमने जो जो पार्ट्स, जिस जिस पार्ट में जो जो मटेरियल अप्लाई किया था वो सब के सब आपको यहां पर दिखाई दे रहे हैं। जो जो स्टैंडर्ड मटेरियल हमने लिया था, cast iron grade G sixty, cast iron grade sixty steel, magnesium cast brass, iron sixty brass, iron forty, A I S I steel one zero zero five copper, ये सारे स्टैंडर्ड मटेरियल्स आ चुके हैं हमारे पास। तो ये एक तरीका रहा कि बाबा हम मटेरियल को कैसे दिखा सकते हैं अपने पार्ट लिस्ट में, ठीक है। अब बात करेंगे कि बाबा यहां जो दिया हुआ है वैसा हमें चाहिए, वैसा हमें लिखना है, वहां पर स्टैंडर्ड में होगा कि नहीं होगा पता नहीं, तो हम लोगों को अपने मर्जी से भी कभी-कभी डालना पड़ता है। तो अब हम उसके बारे में बात करेंगे, ठीक है। अच्छा, इसके लिए थोड़ा सा मैं एक और काम कर लेता हूं, यहां पर जाता हूं, ये मेरा सेल सेटिंग है और सेल में गया, नो चेंज के बजाय टॉप लेफ्ट कर लेता हूं। ओके, ये देखिए यूनिफॉर्म दिख रहा है हमारे पास, किसी तरह की कोई परेशानी नहीं है। अब हम क्या करने वाले हैं, सो जरा गौर से देखिएगा, मुझे अपने खुद का मटेरियल खुद डालना है, लिखना है मैनुअली, ठीक है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, थोड़ा सा मैं इसको कोलैप्स कर देता हूं। और दूसरा चीज क्या है कि यहां पर मैं क्लिक करने वाला हूं, इधर कोने में राइट क्लिक करेंगे, इंसर्ट में जाएंगे, column to the right side, मैं एक और कॉलम को इंसर्ट कर लेता हूं। सी, यहां पर मैंने एक कॉलम को इंसर्ट कर लिया। अब जरा गौर से देखिए हमें क्या-क्या करना है। यहां पर एग्जैक्टली यहां जैसा दिख रहा है नेम, वैसा ही हमें वहां पर लिखना है, ठीक। तो कैसे करेंगे चलिए बताता हूं।
तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, जितना मैंने अभी मेहनत किया है सिमिलरली हमें फिर से करनी होगी, हमें टाइप करना होगा एक एक करके सब कुछ, ठीक है। तो चलिए फिर बात करेंगे कैसे करना है। ये देखिए यहाँ पे राइट क्लिक करके आपको प्रॉपर्टी में जाना पड़ेगा। अब प्रॉपर्टी में जाने के बाद ध्यान दीजिए, यहाँ assembly में नहीं आना है, एट्रीब्यूट्स में आना है, एट्रीब्यूट्स में होना चाहिए आपको। और यहाँ पे देखिए इंट्रैक्शन मेथड में आपको क्या करना है, बल्क एडिट नहीं लेना है। अगर ये रहेगा तो आपको कुछ भी नहीं मिलेगा। तो यहाँ आपको ट्रेडिशनल ले लेना है, ट्रेडिशनल में, और यहाँ पर आपको पार्ट ही रखने हैं, ठीक है, क्योंकि ये हमारा एक पार्ट सेलेक्टेड है और हम उसकी अभी प्रॉपर्टी को चेंज कर रहे हैं, ठीक है। तो ये पार्ट ले लेना है। अब दूसरा मेथड यहां पर जरा गौर से देखिएगा, ये नीचे टाइटल एंड एलियास में इधर आई बात समझ में। पहले तो आपको ये एट्रीब्यूट्स में जाना है, दूसरा जो है यहां पर ट्रेडिशनल रखना है, तीसरा आपको यहां पर पार्ट रखना है, चौथा यहां पर टाइटल में जाना है और यहां से आपको कुछ काम करना है। चलिए बताता हूं। तो यहां पर जो है आपको टाइटल में क्या डालना है, सो देखिए खुद का मटेरियल आप डाल सकते हो, माई मटेरियल कर सकते हैं। चलिए यहां पर मैं कैपिटल में माई मटेरियल कर देता हूं, ठीक है, माई मटेरियल कर देता हूं, ओके, पहचानने के लिए है। और वैल्यू में जो है नाम आपको टाइप करना पड़ेगा, नाम आपको टाइप करना होगा। पहला नाम क्या है, कास्ट आयरन। तो यहां पर आपको cast, sorry cast iron, okay. एक और चीज कर लेता हूं, इसको मैं कॉपी कर लेता हूं, काम आएगा। माई मटेरियल हो गया, यहां पर cast iron and then apply, then okay कर दीजिए, ठीक है। अभी फिर मैं यहां पर जाता हूं, राइट क्लिक करके प्रॉपर्टीज, उसी तरीके से बाकी का चीज यहां पर मैं माई मटेरियल फिर से टाइप कर दिया, मैंने कॉपी किया था। और आ, ये हमारा वॉइस जो है इसमें भी कास्ट आयरन है, तो इसमें भी आपको कास्ट आयरन ही डालना पड़ेगा। कास्ट आयरन टाइप कर दीजिए, देन अप्लाई, देन ओके कर दीजिए, ठीक है। फिर तीसरे में जाता हूं, जॉ स्क्रू में राइट क्लिक प्रॉपर्टीज, यहां पर अगेन मैं पेस्ट कर देता हूं माई मटेरियल। और ये मेरा जॉ स्क्रू है, जॉ स्क्रू में हमारा एमएस है, माइल्ड स्टील, एमएस टाइप कर देता हूं, MS apply then okay. Jaw screw oval flister में जाता हूं, राइट क्लिक प्रॉपर्टीज, उसके बाद अगेन यहां पर कंट्रोल we कर दिया मैंने। और वैल्यू में हमें क्या करना है, कौन सा लेना, ओवल फ्लिस्टर। ओवल फ्लिस्टर में हमारा है एमएस, अगेन एमएस टाइप कर देता हूं, Apply and then okay. और यहाँ से screw bar right click properties, यहाँ पर भी कंट्रोल we कर दीजिए। माई मटेरियल में वैल्यू जो है स्क्रू बार का कौन सा है भाई, स्क्रू बार कार्बन स्टील है, तो कार्बन स्टील आपको टाइप करना पड़ेगा, carbon steel, and then apply and then okay कीजिए। ठीक है, स्क्रू बार हो गया हमारा। बार ग्लोब ले लेता हूं, राइट क्लिक प्रॉपर्टीज, अगेन मैं यहाँ पे कंट्रोल we कर दिया माई मटेरियल में, और ये मेरा बार ग्लोब का कौन सा है भाई, बार ग्लोब, ये मेरा सीडीएस है, तो आपको यहां पर टाइप करना पड़ेगा CDS and then apply and then okay. उसके बाद बार ग्लोब का हो गया, क्लैंपिंग स्क्रू ले लेता हूं, राइट क्लिक करके प्रॉपर्टीज, उसी तरीके से control V my material and value, sliding jaw stop, ये भी सीडीएस ही है लग रहा है, है ना, सीडीएस कर देता हूं, then apply and then okay. ठीक है, ये हो गया। उसके बाद सेट स्क्रू ले लेता हूं, राइट क्लिक प्रॉपर्टीज, पेस्ट कर दिया। स्क्रू में कौन सा लिया गया है सो देख लेते हैं, jaw screw, screw bar, set screw MS कर देते हैं। चलिए यहां से हमको एमएस कर लेना है, MS then apply and then okay. उसके बाद base plate right click properties, again यहां पे आपको कंट्रोल we कर देना माई मटेरियल में, और वैल्यू में क्या करना है, बेस प्लेट में सीडीएस, अगेन यहां पर आपको सीडीएस कर देना है एंड then okay. ठीक है, और लास्ट में जो है हमारा, इसमें भी कंट्रोल we और सेट स्क्रू एक और है भाई हमारा, एमएस कर देता हूं, MS, MS okay, then apply कीजिए एंड then okay कीजिए। याद रखिए यहां पर मैंने माई मटेरियल डाला हुआ है, अब हमको यहां पर अपना खुद का जो मटेरियल मैंने लिखा हुआ है अभी वो दिखना चाहिए। तो कैसे दिखेगा मैं बताता हूं। देखिए यहां पर जाके आपको जरा इस कॉलम को सेलेक्ट कर लेना है प्रॉपरली, कॉलम हमारा सेलेक्टेड होना चाहिए, बी केयरफुल। हाँ यस हो गया, आ, नहीं हो रहा है, थोड़ा सा केयरफुल रहिएगा। हाँ देखो कोने में जाना है, क्लिक करना है, राइट क्लिक करके सेटिंग, और यहां पे कॉलम में जाना है, इधर गए, मैंने यहां पर क्या टाइप किया था, माई मटेरियल। आप देख सकते हो ये मेरा जो है माई मटेरियल आ चुका है, और यहां आपको ओके कर देना है एंड then close कर दीजिए। अब जैसा कि देख पा रहे हो ये मैंने टाइप किया था माई मटेरियल का, और टोटल के टोटल यहां पर जैसा मैंने टाइप किया था वैसा आ चुका है। ठीक है ना।
तो इसमें हमने क्या-क्या देख लिया, ज़रा गौर से देखिएगा। मैंने पार्ट लिस्ट नंबर्स कैसे सेट करना है, ऊपर नीचे कैसे लेना है, ये सारे जैसा नाम रहेगा यहाँ पर वैसा दिखेगा। मैंने नाम के साथ नंबर डाला था इसलिए ये नंबर आ गया है, सो इसको आपको नहीं डालना है। नाम के साथ नंबर मत डालिएगा, नहीं तो कंफ्यूजन होता है, ठीक है। ये सीरियल नंबर नहीं है, ये एक्चुअली नाम ही है, पार्ट नेम, ठीक है। ये सीरियल नंबर है, ये क्वांटिटी है, ये बाय डिफॉल्ट मटेरियल है जो एनएक्स में यानी सॉफ्टवेयर में दिया हुआ है, और ये वही मटेरियल है जो मैंने अप्लाई किया है या फिर जो मैं दिखाना चाहता था इसमें, ठीक है। अच्छा, एक और चीज जरा जान लो आप, क्या करना है। यहाँ पर मैं थोड़ा इसका फॉन्ट का टाइप चेंज करना चाहता हूँ। इधर जाता हूँ, ये लिया मैंने सेल सेटिंग में और लेटर में चला जाता हूँ, और यहाँ से हम क्या कर लेंगे, कैलिब्री ले लेते हैं, ठीक है। तो this is our Calibri, और इधर से हम बोल्ड कर लेते हैं, then close कर दीजिए। सी, ये काफ़ी अट्रैक्टिव दिख रहा है और आपको साफ सुथरा दिखाई देगा, किसी तरह के कोई परेशानी आपको नहीं आनी चाहिए, ठीक है। मैं इसको भी सेव कर लेता हूं कंट्रोल एस प्रेस करके, ओके। चलिए, ये तो हमारा हो चुका है। अब हम क्या करने वाले हैं जरा गौर से देख लीजिए। अभी हम इसमें बलूनिंग्स का काम करने वाले हैं, तो ठीक है, नो प्रॉब्लम। होम में ही आपको रहना है और यहां पर जाइए ऑटो बलूनिंग्स। अब ऑटो बलून्स में आपको क्या करना है, यहां पर टेबल में क्लिक करना है, ठीक है, एंड then okay कर दीजिए। देखिए ये सारे के सारे पार्ट में आपको बलून्स दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। तो जैसा मन करे आप इसको जरा सा अरेंज कर लीजिए, नो प्रॉब्लम। इधर से हम इसको अरेंज कर लेते हैं प्रॉपरली, इस तरह से हमको अरेंज कर लेना है, कौन से नंबर का पार्ट किधर है किधर नहीं है। So we can arrange it properly like this, और इसको हम इधर कर देते हैं। अच्छा, एक और चीज़ है, ये देखो इधर आ रहा है, तो आप इस पर डबल क्लिक कर सकते हैं और उसके बाद क्या कीजिए, यहाँ पर मैं क्लिक कर देता हूँ, ठीक है। तो इसका लोकेशन आप चेंज कर सकते हो इससे। अब ये देखो इधर आ गया है यार, मैं इसको इधर चाहता हूँ दिखाना, ठीक है। तो इसको मुझे डबल क्लिक करना होगा और इसका जो है टर्मिनेशन यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ, तो ये हमारे लिए अच्छा हो जाएगा, ठीक है। और क्या क्या है भाई, मैं इसको थोड़ा लोकेशन चेंज करना चाहता हूँ, इसको यहाँ पे क्लिक करके इधर रख देता हूँ मैं, तो ये ज़्यादा अच्छा लगेगा। ओके, ठीक है। आ, इसको हम ज़रा इधर कर लेते हैं और इस पर डबल क्लिक करके इसका टर्मिनेशन ऑप्शन मैंने यहाँ पे क्लिक कर दिया, तो ये काफ़ी अच्छा हो गया। एंड then यहाँ पे आपको ऐसे कर लेना है। सो I think ये हमारा देख लीजिए बलूनिंग्स भी आ चुका है, कितना परफेक्ट आ गया है, नो इशू, किसी तरह का कोई प्रॉब्लम आपको दिखाई नहीं दे रहा है। कंट्रोल एस कर लीजिए, ठीक है।
तो इस सेशन में हमने क्या-क्या देख लिया, एक्सप्लोडेड व्यू कैसे क्रिएट कर सकते हैं, है ना, और यहाँ पे टेबल में पार्ट लिस्ट कैसे दिखा सकते हैं, रेडीमेड मटेरियल्स हम कैसे दिखा सकते हैं और कस्टम मटेरियल्स कैसे दिखा सकते हैं, फॉन्ट वगैरह का टेबल का ऊपर नीचे असेंडिंग डिसेंडिंग ऑर्डर्स कैसे चेंज कर सकते हैं, फॉन्ट का टाइप कैसे चेंज कर सकते हैं, ये सारी की सारी चीज़ें हमने क्लियर कर लिया, ठीक है। I hope ये सारी चीज़ें आपको अच्छे से समझ में आ चुकी होंगी। अगर यहाँ पर कुछ लिखना है तो आप लिख सकते हो, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पे हमारे पास नोट है तो आप इसकी मदद से यहाँ पर बेंच वाइज assembly कर लीजिए। और थोड़ा बड़ा करना है तो और यहाँ से हम बड़ा कर देते हैं, दस का ले लेता हूँ या आठ का ले लेता हूँ, सी एंड then close करता हूँ। Here you can see bench wise drafting. और यहाँ पर भी आपको अगर कुछ टाइप वाइप करने हैं तो आप कर सकते हो, ऐसे कोई दिक्कत नहीं है, मैंने बता दिया है पहले कैसे करना है सो। तो ये तो हमारा हो गया सर जी, मैंने यहाँ पर इसमें ले लिया है आ, शीट नंबर वन ये हो चुका, शीट नंबर टू ये हो चुका, और ये मेरा जो है अलग से एक शीट है, ठीक है। तो ये सब के सब हमने बना लिया है। I hope ये सब के सब आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो, तो इन सबसे हमें क्या सीखने को मिलता है, एक पूरा काम हमारा हो चुका है, आप देख सकते हैं। आ, इधर गया हमारा, हाँ एक और चीज बच गया है, ये देखो वन टू दिख रहा है ना इधर, तो इसको हम कैसे दिखा सकते हैं वो भी देख लेते हैं। चलिए हम यहाँ पर जाते हैं शीट नंबर वन में, और ये मेरा पार्ट नंबर वन है, तो आप यहाँ पर चले जाइए। ये है बलून, ये मैनुअल है, यहाँ आपको वन टाइप करनी है। और ये जो है ना लोकेशन, लोकेशन हमें कुछ नहीं करना, आप यहाँ पर ऐसे लिख दो, वन हो गया। आप चाहो दूसरा पार्ट किधर है भाई, दूसरा ये वाला है मेरा, तो मैं यहाँ पर जाके दो टाइप करता हूँ और इसको मैंने इधर प्लेस कर दिया, दूसरा नंबर का पार्ट। ओके now ये मेरा आठवां नंबर का पार्ट है, तो आप यहाँ पर, यहाँ पर डाल सकते हो एट नंबर, और यहाँ कोने में या तो इधर बीचों बीच में आप रख लीजिए आठवां नंबर का पार्ट। और बाकी का इधर कौन सा है, ये मेरा तीसरे नंबर का पार्ट है बार ग्लोब, यहाँ पर आप तीसरा नंबर डालो, this is the bar globe. और कौन सा है, ये मेरा फ्लिस्टर स्क्रू है, फ्लिस्टर स्क्रू हमारा कौन सा नंबर का है भाई, नौ नंबर का है, तो यहाँ पर आपको नाइन टाइप करना होगा and you can see place it here, now number का पार्ट हो गया। उसके बाद अगले शीट में चले जाते हैं, क्लोज करेंगे, यहाँ पर शीट नंबर टू में आ जाता हूँ मैं। फिर से मैं इसको लेता हूँ बलून, और उसके बाद ये मेरा प्लेट है, this is the plate, कितने नंबर का है, छः नंबर का है, तो यहाँ पर आपको सिक्स टाइप करना होगा and this is the six number part. और ये मेरा फाइव नंबर का पार्ट है, यहाँ पर फाइव लीजिए और ये जो रहेगा मेरा पाँच नंबर का पार्ट रहेगा, you can place it here. Okay, पाँच नंबर का पार्ट हो गया। और इसके लिए हमें क्या करना है, ये मेरा फोर नंबर का पार्ट है तो मैं यहाँ पे फोर टाइप कर देता हूँ। Here we have place it. Okay, I think ये हमारा पूरा हो चुका। अच्छा, ये एक बच गया हमारा, एक कौन सा पार्ट है, ये मेरा सातवें नंबर का पार्ट है, तो यहाँ पर आपको सात टाइप करना है और we can place it here. तो इस तरह का हमने पूरा काम कर लिया है। This is the assembly, final assembly. You can type here the final assembly. इधर भी आप लिख सकते हैं बेंच वाइज फाइनल assembly, यहां पर लिखिएगा फाइनल assembly. तो यहां से हम क्या कर लेते हैं, सबको सेलेक्ट करके जरा बोल्ड कर दिए और साइज थोड़ा हम बड़ा कर लेंगे, 3.5 के जगह पर 6 कर लो एंड क्लोज कर दो, and this is your assembly. Okay, and close it. ये देखिए हमने पूरी तरह से परफेक्टली काम कर लिया है। जैसा यहां पर आप देख सकते हो वो सारी की सारी चीजें हमने दिखा दिया है। अगर यहां पर लिखना है आपको कुछ इस तरह से assembly में तो आप लिख सकते हो यूजिंग दिस नोट। सपोज आपको इधर टाइप करना है, कैसा टाइप करना है बाबा, ये वॉइस बॉडी है, लिखना है आपको, तो यहां से लिख सकते हो। ये लिया मैंने और यहां आपको टर्मिनेशन ऑप्शन में जाना है। पहले तो आप इधर क्लिक कीजिए और इधर आपको लिखना है वॉइस बॉडी। आप यहां पे आ, इस सबको डिलीट कीजिए। ओके, पार्ट नंबर वन टाइप करना है तो आप कर सकते हो यहां से, कुछ इस तरह से कीजिए, वॉइस बॉडी डॉट करना है तो कर दीजिए। Now you can see, you can place it here, otherwise bold करना है थोड़ा बोल्ड कीजिए। ये हमारा पार्ट हो गया। अब दूसरा कौन सा करना है, बेस प्लेट लेना है, बेस प्लेट भी ले सकते हैं। इधर से आपको लिखना है आ, बेस प्लेट कौन सा नंबर का है भाई, ये ये हमारा छः नंबर का पार्ट है। तो आपको एक एक करके लिखना होगा बेस प्लेट, ठीक है। टर्मिनेशन ऑप्शन आपको यहां पे क्लिक करनी है and you can place it like this. So इसी मेथड का इस्तेमाल करके आप बाकी के चीज़ें भी टाइप कर सकते हो, ठीक है। तो मैं इस पे ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूंगा, क्लोज कर देता हूं इसको। और यहाँ पे डबल क्लिक करके आप जो चाहें एडिट करना है तो कर सकते हो। अगर बोल्ड करना है फिर से तो आप इसको बोल्ड कर सकते हैं। सी, ये देखिए हमारा बेस प्लेट हो गया। और जो जो आपको लेना है आप ले सकते हो। यहाँ से जॉ स्क्रू है, इधर से आपको जॉ स्क्रू लेना है ले लीजिए। कितने नंबर का पार्ट है भाई, वो हमारा पाँच नंबर का पार्ट है। तो यहाँ से हम लोगों को जॉ स्क्रू, यहाँ पे आपको ऐसे कर देना है, बोल्ड करना है बोल्ड कर दीजिए, एंड then option यहाँ पे आपको क्लिक कर लेना है। सी दैट्स ऑल। इस तरह से आपको टाइप कर लेनी है, ठीक है। और स्क्रू बार भी लेना है तो ले सकते हो। आ, ये मेरा स्क्रू बार चौथे नंबर का पार्ट है, तो यहाँ पर हम लोगों को चौथा नंबर डालना पड़ेगा, स्क्रू बार। और यहाँ से थोड़ा मैं इसको कैपिटल लेना चाहता हूँ, इधर से बोल्ड ले लिया और टर्मिनेशन ऑप्शन यहाँ पे क्लिक करूँगा इसको, and then you can place it here like this. And this is the way of applying all the, uh, leaders, ठीक है। तो आप यहाँ से टाइप कर सकते हो, ज़्यादा मैं टाइम वेस्ट नहीं करूँगा। इस पर डबल क्लिक कीजिए और इसका लोकेशन मैं कहीं यहीं पर प्लेस कर देता हूँ, ठीक है। सो ये थोड़ा सा अच्छा दिखेगा हमारा, ओके। और इसी तरीके से आपको जो लिखना है आप लिखिए आराम से और सेव कीजिए। तो ये तीन शीट हमने लगा दिए, इसको पूरा कंप्लीट करने में एक हो गया, ये दो हो गया और ये तीन हो गया। यहाँ पर तीन था, हमने भी तीन लिया है, बिल्कुल नीट एंड क्लीन काम किया है। I hope ये आपको पूरे अच्छे से समझ में आ चुका होगा, ठीक है। और बाकी का जो भी टूल्स बचा हुआ है वो हम आगे आने वाले सेशंस में कवर करेंगे। अभी इस सेशन में हम लोग ये जो हमने ड्राइंग्स किया है शीट नंबर वन और शीट नंबर टू और ये मैंने जो एक्सप्लोडेड व्यू वगैरह बनाया है, इसको हम पीडीएफ में कन्वर्ट करना सीखेंगे। तो ये शीट नंबर वन पे पहले आपको क्लिक कर लेना है। अगर आप शीट नंबर टू में रहेंगे तो शीट नंबर टू पहले आ जाएगा, शीट नंबर वन बाद में आएगा। तो इसलिए जितने भी शीट्स रहेंगे यहाँ पर तीन चार पाँच, तो आपको शीट नंबर वन में पहले क्लिक कर लेना होगा, ठीक है। मेरा बोलने का मतलब है ये जो है ना, ये मेरा पीडीएफ ही है ना, तो इस तरह से हमें कन्वर्ट करना है। तो आपको क्या करना होगा सो जरा गौर से देखिए। तो सबसे पहले तो ये शीट नंबर वन पे मैंने डबल क्लिक कर लिया और यहाँ फाइल में चले जाना है, एक्सपोर्ट में चले जाना है। ये मेरा पीडीएफ रहेगा और यहाँ से देखिए ये टोटल लिखा हुआ है, आप दोनों को सेलेक्ट कर लो, नो प्रॉब्लम। और लोकेशन हम यहाँ से सेट कर सकते हैं, जैसे डेस्कटॉप और फाइनल, यहाँ से हम फाइनल पीडीएफ फाइल कर देता हूँ, ठीक है, पीडीएफ फाइल्स, ओके। ये डेस्कटॉप में सेव होगा, यहाँ से ओके कर देंगे हम लोग। ये देखिए करंट डिस्प्ले की ज़रूरत नहीं है, ये दोनों शीट नंबर वन शीट नंबर टू मैंने सेलेक्ट कर लिया है। ये शीट नंबर वन में क्या है, दो शीट्स हैं, और शीट नंबर टू में क्या है, एक है, ठीक है। ये सब के सब एक ही साथ आ जाएंगे। ओके कर देता हूं मैं। यहाँ पर कोने में देखिए एक्सपोर्टिंग पीडीएफ आ रहा है, सो ये थोड़ी देर में एकदम neat and clean PDF create करके दे देगा आपको। ये हो चुका है हमारा, इसको हम मिनिमाइज करेंगे, इसको भी हम मिनिमाइज करेंगे। ये देख लीजिए मेरा फाइनल पीडीएफ फाइल आ चुका है। आप इस पर डबल क्लिक कीजिए सी, ये देखिए हमारा दोनों को दोनों शीट इसमें आ चुका है। इसको मैं ज़रा एक्सप्लोडेड व्यू भी है यहाँ पे, आप देख सकते हो, और ये मेरा फाइनल पीडीएफ भी है। तो आपकी मर्जी है, यहाँ से आप इसको भी ले सकते हो। अगर ये नहीं आया है तो आप इसको क्लोज कीजिए, मैं फिर से बताता हूँ। सी, ये देख लीजिए मेरा दोनों को दोनों शीट आ चुका है, शीट नंबर वन और ये मेरा शीट नंबर टू। ठीक है, यहाँ पे आप ज़रा मैक्सिमाइज कर लीजिए, कितनों भी जूम कीजिएगा ये देखिए नीट एंड क्लीन दिखेगा। हर एक डायमेंशन हमारा नीट एंड क्लीन दिख रहा है, ड्राइंग हमारा नीट एंड क्लीन दिख रहा है, हिडन लाइंस वगैरह सब कुछ नीट एंड क्लीन दिख रहा है। तो ऑलवेज रिमेंबर, एक्सपोर्ट करके हम पीडीएफ में कन्वर्ट कर सकते हैं। ठीक है, ये शीट नंबर वन, ये शीट नंबर टू, और लास्ट में बच गया हमारा ये वाला। तो आप इसमें चले जाइए और इसको भी हम एक्सपोर्ट कर लेंगे। फाइल एक्सपोर्ट पीडीएफ, यहाँ पे ये शीट नंबर वन है ए थ्री, और यहाँ से मैंने इसको लिया, यहाँ पर एक्सप्लोडेड व्यू बेंच वाइज, यहाँ से हम assembly को हटाएंगे और यहाँ पर एक्सप्लोडेड व्यू लिखेंगे, exploded view and then okay. यहाँ से आपको डेस्कटॉप देन ओके। थोड़ी देर में ये एक्सपोर्ट होके आ जाता है, इसमें ज़्यादा कुछ दिमाग नहीं लगाना है आपको। मैं कहूँगा पीडीएफ में ही कन्वर्ट कीजिएगा। ये देखिए एक्सप्लोडेड व्यू भी हमारा कन्वर्ट हो गया। And here you can see यहाँ पर भी एकदम नीट एंड क्लीन आ रहा है।